अच्छा गुड इवनिंग। तो एक चैप्टर था जिसमें आप लोग बहुत परेशान हो रहे थे कि सर डालो, पहले क्या नाम था उसका, कॉर्पोरेट वैल्यूएशन, और अब बात है बिजनेस वैल्यूएशन की। मतलब नाम चेंज है और नाम चेंज के अलावा कुछ थियोरेटिकल भी आया हुआ है जो मैंने शायद, शायद क्या पक्का है अपलोड कर दिया, अमेंडमेंट अपलोड कर दिया। अ, सर इसमें अमेंडमेंट का रिवीजन होगा कि नहीं होगा? यार अमेंडमेंट का भी रिवीजन करवाऊँ, मतलब डेढ़ घंटे का लेक्चर होगा बिजनेस वैल्यूएशन का। अब बच्चों का कहना नहीं सर उसका भी रिवीजन करवाइए, जान लेने वाली बात है, इतना तो कर सकते हो भाई, पर फिर भी टाइम मिलेगा तो करवाऊंगा, कोई प्रॉमिस नहीं है। थक गए हूँ मैं भी। खुद कुछ चैप्टर तो खुद से रिवीजन करने का सोचो, कुछ चैप्टर्स। चलो बिजनेस वैल्यूएशन, पहले क्या नाम था, कॉर्पोरेट वैल्यूएशन, अब बात कर रहे हैं बिजनेस वैल्यूएशन। बिजनेस वैल्यूएशन में बेसिकली तीन टॉपिक कवर करेंगे। पहला ईवा, इकोनॉमिक वैल्यू एडेड या मार्केट वैल्यू एडेड, या नहीं एंड, एंड मार्केट वैल्यू एडेड। और मतलब, मतलब एक टॉपिक है जो पहले, सर ये बिजनेस वैल्यूएशन से रिलेशन है क्या? नहीं, बिजनेस वैल्यूएशन तो एक्चुअली ये है वैल्यूएशन ऑफ बिजनेस या वैल्यू ऑफ फर्म या इंटरप्राइज वैल्यू। कुछ बोलते हैं सर ईवी इंटरप्राइज वैल्यू को तो का कॉन्सेप्ट आपने नहीं करवाया, भैया वैल्यू ऑफ फर्म को ही इंटरप्राइज वैल्यू बोलते, ठीक है। और तीसरा गियरिंग ऑफ बीटा, तो बहुत सारे बच्चों को, या लीवर्ड बीटा भी बोलते हैं इसको। और बहुत सारे बच्चों का क्वेश्चन ये था जो मेरा पहले क्लास ले चुके हैं, जो ओल्ड स्कीम वाले बच्चे, उनका कहना क्या ये कॉन्सेप्ट हट गया है क्या, गियरिंग ऑफ बीटा? बिल्कुल भी नहीं हटा है, करना पड़ेगा। अ, छोटा टॉपिक है, ज़्यादा टाइम नहीं लग, नहीं लगेगा इसमें, मुझे पूरी उम्मीद है। तो पहले हम स्टार्ट करें बिना टाइम पास करें ईवा से, इकोनॉमिक वैल्यू एडेड। ईवा क्या होता था sir? Eva economic value added ये होता था कि जो हम कमा रहे हैं उसमें से अगर हम कैपिटल प्रोवाइडर, कैपिटल प्रोवाइडर कौन है सर? एक डेट है, यस, और एक प्रेफरेंस शेयर होल्डर होता है और एक होता है इक्विटी होल्डर। इन सबको जो इनका एक्सपेक्टेशन है वो सब देने के बाद भी अगर हमारे पास कुछ बच जाता है तो उसे बोला जाता है इकोनॉमिक वैल्यू एडेड।
सर रिटर्न अर्निंग क्या? रिटर्न अर्निंग नहीं, रिटर्न अर्निंग नहीं, रिटर्न अर्निंग में डिविडेंड हम अपने हिसाब से देते हैं। मैं डिविडेंड इक्विटी शेयर होल्डर को डिविडेंड देने की बात नहीं कर रहा हूं। इक्विटी शेयर होल्डर का जो भी एक्सपेक्टेशन है वो अगर हम दे दें और उसके बाद भी अगर कुछ बच जाए तो उसको बोला जाता है ईवा। सिंपल है। ईबीआईटी में से क्या माइनस करेंगे, ईवा कैसे निकालेंगे? सबसे पहले ईवा कैसे निकाला जाता है, तो सबसे पहले निकाला जाएगा net operating profit after tax, NOPAT. EBIT में से क्या माइनस करेंगे, टैक्स, तो क्या आ जाएगा नोपेट। बेकार का क्वेश्चन आप ये पूछ सकते हैं कि सर इंटरेस्ट भी तो माइनस होगा, उसी के बाद तो टैक्स माइनस होगा। तो भाई साहब मैं अच्छे से समझा चुका हूं, इंटरेस्ट क्योंकि डब्ल्यूएसीसी में जुड़ा होता है तो इंटरेस्ट हम यहां से ना माइनस करके यहां से माइनस करते हैं। अल्टीमेटली हमें एक ही जगह माइनस करना है, या तो यहां माइनस करो या तो यहां माइनस करो। तो हम जब भी बाद में माइनस करते हैं, मतलब डेट का जो कॉस्ट है वो बाद में माइनस होता है, ठीक है। तो ईबीआईटी में से टैक्स माइनस किया तो क्या आ गया, नोपेट, ठीक है। Net operating profit after tax. NOPAT क्या है सर? नोपेट मतलब ऐसे पैसा है जिसमें सब कुछ माइनस हो चुका है, टैक्स का अमाउंट भी माइनस हो चुका है, इसमें से सिर्फ अब इक्विटी शेयर होल्डर को देना बाकी है, प्रेफरेंस शेयर होल्डर को देना बाकी है और डेट वाले को भी देना बाकी है। याद रखना इंटरेस्ट माइनस नहीं हुआ। और इन तीनों को देने के बाद अगर हमारे पास कुछ बचता है तो उसको बोला जाता है ईवा, इकोनॉमिक वैल्यू एडेड। तो फॉर्मूला क्या होगा, नोपेट माइनस इन्वेस्टेड कैपिटल, या रफली बोलूं तो इसको आप कैपिटल एम्प्लॉयड भी बोल सकते हैं, कैपिटल एम्प्लॉयड इनटू डब्ल्यूएसीसी, ठीक है। क्वेश्चन आ सकते हैं कि आ सकते हैं, नहीं भी आ सकते, कह नहीं सकता, मतलब यार इन तीनों टॉपिक में से किसी एक का क्वेश्चन तो पूछ सकते हैं। ओके सर, आगे बढ़ते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे मैंने एग्जाम्पल नंबर वन लिया है। सर इक्विटी शेयर कैपिटल है, प्रेफरेंस शेयर कैपिटल है, टेन परसेंट डिबेंचर। तो देखा जाए तो पाँच और तीन आठ और दो दस, दस लाख का मेरा कैपिटल एम्प्लॉयड है या दस लाख का मेरा इन्वेस्टेड कैपिटल। टैक्स का रेट दिया, आर एफ दिया, आर एम दिया, बीटा दिया, ईवा निकालना। अब बस मुझे इतना बताओ, क्या ईबीआईटी दिया हुआ है? यस। और इसमें से सीधा टैक्स माइनस करेंगे, इंटरेस्ट माइनस नहीं करेंगे। टैक्स माइनस करेंगे तो जो आएगा उसका नाम क्या रहेगा, नोपेट। तो पहला काम तो वो ये हो गया कि हमने नोपेट निकाला। अब बात करते हैं यार कैपिटल कितना लगा? सर दस लाख लगा है। दस लाख में हमें देना कितना? सर इन भाई साहब को प्रेफरेंस शेयर कैपिटल पे हमें तो डिविडेंड देना पड़ेगा ट्वेल्व परसेंट, वो तो देना ही पड़ेगा, फिक्स है। और सर डिबेंचर पे हमें इंटरेस्ट देना पड़ेगा, वो भी फिक्स है। सर इक्विटी शेयर होल्डर पे क्या देना पड़ेगा बेटे, उसको निकालना पड़ता है। This is expectation क्या है, और उसके लिए हम C A P M use. R F मालूम है, आर एम माइनस बीटा मालूम है, तो सी ए पी एम से हमने ये निकाला ट्वेल्व पॉइंट टू फाइव पर।
ये क्या है सर? इक्विटी शेयर कैपिटल पे पाँच लाख पे हमें देना चाहिए रिस्क को देखते हुए twelve point two five percent. और प्रेफरेंस शेयर केडी, और सर डेट वाले को क्या देना पड़ता है? This is KD, मतलब यार टैक्स सेविंग्स होता है। और सर प्रेफरेंस शेयर होल्डर को तो ये तो ट्वेल्व परसेंट दिख रहा है। तो सर डब्ल्यू एस सी सी निकालेंगे पाँच लाख का twelve point two five percent, तीन लाख का ट्वेल्व परसेंट और दो लाख का सात परसेंट। तो ये आ गया मेरा डब्ल्यू एस सी। ये W S C C eleven point one two five percent किस पे देना? दस लाख पे। It means हमने जो कमाया है उसमें से दस लाख का अगर मैं eleven point one two five percent देने के बाद अगर कुछ बचता तो उसका नाम रहता इकोनॉमिक वैल्यू एडेड। और ईवा पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है। और अगर ईवा पॉजिटिव हो तो हम कहते हैं यार हमारी फर्म वेल्थ क्रिएशन कर रही है, मतलब यार हम में इतना दम है कि सबको सब देने के बाद, उनकी एक्सपेक्टेशन पूरी करने के बाद भी हमारे पास कुछ बच रहा है, हमारी फर्म अच्छी है। नेगेटिव का मतलब, नेगेटिव का मतलब यार आप इस स्थिति में नहीं हो कि आप शेयर होल्डर का एक्सपेक्टेशन पूरा कर पाओ, कैपिटल प्रोवाइडर का एक्सपेक्टेशन, मतलब फर्म अच्छी नहीं है, वही मैंने किया। ओके, तो भाई क्वेश्चन आ जाते हैं, प्लीज देख लेना, सिंपल टॉपिक। क्वेश्चन नंबर वन, और क्वेश्चन नंबर वन, हाँ, टी वाई के थर्टीन है। अगर मैं मॉड्यूल की बात करूं तो टी वाई के थर्टीन आप देख सकते हो। पढ़े लिखा Delta limited current financial year income statement reports its net income. तो नेट इनकम का मतलब है प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, और हमें चाहिए नोपेट, और नोपेट के लिए क्या चाहिए हमको? ईबीआईटी, पर उसने पैट दे रखा। सर टैक्स का रेट दिया है फोर्टी परसेंट, तो सर पीबीटी निकल जाएगा उससे। एंड इंटरेस्ट एक्सपेंसेस कितना दिया है? पंद्रह लाख। अगर देखा जाए नोपेट पैट कैसे निकलता है sir? EBIT minus interest one minus tax, तो पैट निकलता है। आपको पैट मालूम है, यस, आपको इंटरेस्ट मालूम है, आपको टैक्स मालूम है, आपको ईबीआईटी निकालना, तो क्या ईबीआईटी आराम से निकल जाएगा? Yes sir. Sir back calculation से भी निकल सकता, निकल सकता है, जैसे चाहो वैसे निकल, ठीक है। कंपनी का सर इन्वेस्टेड कैपिटल कितना है? सौ लाख, उसमें से साठ परसेंट डेट, ठीक है, छह लाख मतलब नहीं साठ लाख। डब्ल्यू एस सी सी निकाल कर दे दिया ट्वेल्व पॉइंट सिक्स परसेंट, तो बड़ा आसान हो गया फिर तो। सबसे पहले नोपेट निकाल लीजिए, EBIT one minus tax, तो ये आ गया नोपेट, और इन्वेस्टेड कैपिटल इन, तो ये आ गया हमारा क्या, invested capital into W S C C minus कर दिया, तो जो आया वो आया हमारा ईवा ग्यारह लाख चालीस। ईवा पॉजिटिव मतलब फर्म।
नोपेट कितना है सर? चौबीस लाख। यस, अगर परसेंटेज में बोलो तो कितना परसेंट है सर? ट्वेंटी फोर परसेंट, सौ लाख का ट्वेंटी फोर परसेंट, जबकि देना कितना है हमें? ट्वेल्व पॉइंट सिक्स परसेंट। अगर परसेंटेज की बात करो तो सीधा सीधा सौ लाख का ट्वेंटी फोर परसेंट कमा रहा है और देना है twelve point six percent. What is the delta? सबसे पहले क्या बोला? ईबीआईटी निकालो, निकाल लिया। ईवा निकालो, चलो वो भी निकाल लिया। आगे क्या बोल रहा है? फर्म के पास ढाई लाख इक्विटी शेयर्स है, यस। और आगे लिखा according to EVA you computed in two, जो ईवा निकाला आपने टू में, how much can Delta pay in dividend per share before the value of company would start to decrease. ये डिविडेंड कितना दे सकते? ईवा डिविडेंड जो बचा है मैक्सिमम इतना दे सकते, ग्यारह लाख चालीस हजार से ऊपर नहीं दे सकते। तो बताओ ईवा डिविडेंड कितना दे सकते हैं सर? ग्यारह लाख चालीस हजार डिवाइडेड बाय सर फोर पॉइंट five six. अगर आप ग्यारह लाख चालीस हजार से ज्यादा डिविडेंड दे दोगे तो ईवा नेगेटिव स्टार्ट हो जाएगा, उससे ज्यादा दे ही नहीं सकते। ऐसे में तो फर्म की वैल्यू गिरेगी। आगे क्या लिखा है? If Delta does not pay any dividend, what you do expect to happen? Value of company में क्या होगा? अगर डेल्टा डिविडेंड नहीं देना चाहता तो वैल्यू ऑफ फर्म क्या होगा? तो भाई साहब ऐसा है कि नोपेट आपका कितना है? ट्वेंटी फोर परसेंट और डब्ल्यू एस सी सी कितना है? Twelve point six percent. आप क्या एक्सपेक्ट कर सर? हम शेयर होल्डर क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं? ट्वेल्व पॉइंट सिक्स परसेंट, जबकि हम कमा कितना रहे हैं? मैं कंपनी में कितना कमा रही हूँ? चौबीस परसेंट। तो भाई आपके पैसों में मैं ज्यादा कमा कर दे रही हूँ ना। याद करो एक गॉर्डन मॉडल हुआ करता था, वाल्टर्स मॉडल, कि आपके पैसों से अगर हम चौबीस परसेंट कमा रहे हैं, अगर हमको डिविडेंड दे भी दे तो आप क्या करोगे? आपकी एक्सपेक्टेशन बस इतनी सी है ना, तो चलो ना हम ज्यादा कमा कर दे रहे हैं, और क्या चाहिए आपको? तो हम आपको डिविडेंड नहीं देते, हमें तो इन्वेस्ट करना चाहिए। तो company should not pay dividend, ठीक। अगर हम डिविडेंड पे नहीं करेंगे तो वैल्यू बढ़ेगी। आगे चल रहा है question number two, T Y K fourteen. पढ़े यस सर, ये भी क्वेश्चन अच्छा देखना पड़ेगा हमको। लिखा the following data pertain to X Y Z incorporation engage in software consultancy business. Income दिया है भाई, ईबीआईटी दिया, यही तो चाहिए था ईबीआईटी। इंटरेस्ट ऑन लोन भी दिया अठारह, मतलब ये लोन तो होगा सर एक सौ अस्सी है, मतलब सर दस परसेंट इंटरेस्ट। ईबीटी दिया, टैक्स दिया है, ये दिया, और इधर हमारा लायबिलिटी दिया, इधर एसेट दिया। With the following information the following assumption you are required to compute. क्या मांग रहा है भाई? ईवा निकालना और मार्केट वैल्यू एडेड निकालना। मार्केट वैल्यू एडेड पे आप पे डाउट आ रहा था, वो मैं ले लूंगा। डब्ल्यू एस सी सी दे दिया, thank God. और शेयर का प्राइस कितना है? पचास।
सबसे पहले उठा लो EBIT one minus tax. Sir tax का रेट कितना है? 35%। तो सर ये आ गया नोपेट। और कैपिटल एम्प्लॉयड कितना है सर? 100 ये ले लीजिए, 325 ये और 180 ये, इन सबको ऐड कर लीजिए, 605 आ गया। और उसके बाद तो आप करिए डब्ल्यू सी सी दिया तो ये आ गया सर ईवा आ गया। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आ सकते हैं, ठीक। ईवा आ गया सर 44.4। यहाँ तक मार्केट वैल्यू एडेड की, अब मार्केट वैल्यू एडेड वैसे तो दो तरीके हैं निकालने के। जो ईवा होता है उसका प्रेजेंट वैल्यू, फ्यूचर में यही फायदा होगा और हम मानते हैं परपेचुअल फायदा होगा तो उसका प्रेजेंट वैल्यू तो ये आ गया। हालाँकि आईसीएआई ऐसे नहीं निकालता, आईसीएआई मेथड नंबर 2 के हिसाब से। और ईवा निकालने का तरीका है book value of capital employed, equity share capital, reserve and surplus और लोन, और market value of capital employed. तो सुनो, नंबर ऑफ शेयर्स कितने हैं सर? नंबर ऑफ शेयर्स तो 10 मिलियन है, 10 मिलियन और शेयर का प्राइस क्या है? मार्केट प्राइस सर 50, तो 10 मिलियन इंटू 50, 500। रिजर्व एंड सरप्लस का मार्केट वैल्यू नहीं होता, ये आपने डब्ल्यू ए सी सी पढ़ रखा है, cost of capital chapter C A inter में, तो यहाँ लिख दिया, इसको डैश कर दिया। और लोन का तो जो कि त्यों रहेगा। और फटाफट से आपने डिफरेंस निकाल लिया कि मार्केट वैल्यू ज़्यादा है इससे, तो आंसर कितना आ गया? आंसर आ गया 75 मिलियन। इसी को बोला जाता है मार्केट वैल्यू एडेड। इंस्टीट्यूट ने क्या किया मालूम है? आईसीएआई ने लोन नहीं लिया, जबकि लेना चाहिए, लोन का मार्केट वैल्यू भी तो अलग हो सकता है, नहीं लिया। और बच्चों का कहना सर आंसर तो अभी भी उतना ही, डिफरेंस तो उतना ही आएगा, उतना ही आएगा ना भाई, टाइम पास क्यों कर रहे हो, 180 180 है, पर कॉन्सेप्चुअल दोनों तरफ लोन आना चाहिए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 3, अब कुछ ऐसे क्वेश्चन है जो रट्टा मारने वाले हैं, उसमें कुछ नहीं कर सकते, ठीक है सर पढ़ते हैं। एक herbal Gyan is a small but profitable producer of beauty cosmetic using the plant aloe vera, ठीक है। ये कोई हाईटेक बिजनेस नहीं है, पर इसकी अर्निंग लिखी हुई है, अर्निंग कितना है? 12 लाख। आश्चर्य की बात है, इसी को वो लोग क्या ले लेते हैं? नोपेट। अर्निंग को नोपेट लिया है। मैंने कहा ना कुछ क्वेश्चन याद करने, क्योंकि टैक्स वैक्स कुछ दिया ही नहीं है, तो इसी को उन्होंने नोपेट ले लिया, ठीक है भाई। ईवा निकालना, ये 12 लाख आ गया। इसके अलावा बोले एक पेटेंट है, 8 साल है जिसकी लाइफ और 40 लाख है उस पेटेंट की कीमत।
और हर्बल के एसेट में इंक्लूड है 20 लाख का वर्किंग कैपिटल और 80 लाख की प्रॉपर्टी है, पर इसमें पेटेंट नहीं जुड़ा हुआ, तो जोड़ना तो पड़ेगा। मतलब 80 और 20 ये तो है, पर साथ में 40 लाख का पेटेंट इंक्लूड नहीं है एसेट साइड। सर सुनो ना, एसेट में इंक्लूड होगा तो क्या लायबिलिटी में, लायबिलिटी में भी इंक्लूड होगा, और लायबिलिटी में किस तरफ इंक्लूड होगा मालूम है? इक्विटी में। अनरिकॉर्डेड एसेट है तो इधर एसेट में तो इंक्लूड होता है, और इधर लायबिलिटी में किसमें, अगर मुझे डब्ल्यू सी सी निकालना होता ना तो इसको मैं इक्विटी में ऐड कर देता। खैर यहाँ डब्ल्यू सी सी दिया हुआ है, सर कहाँ दिया था डब्ल्यू डब्ल्यू सी, ये दिया है 15%, तो डब्ल्यू सी सी निकालना नहीं पड़ा। अगर किस्मत से वो बोलता डेट इतना है इक्विटी इतना, तो ये 40 लाख जो ऐड हो जाता अनरिकॉर्डेड एसेट, तो वो इक्विटी में ऐड हो जाता। तो 140 लाख का आपका इन्वेस्टेड कैपिटल हो गया, 15% 9 लाख आ गया आपका ईवा। और एक क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 4, और क्या ये भी क्वेश्चन आईसीएआई का है? यस। और क्या नाम है? टी वाई के 16। ठीक है, देखा Constant Engineering Limited has develop a hitech product और रेडियो, ठीक है ये सब कहानी है। प्रोडक्ट हैज पेटेंट, यहाँ भी पेटेंट है 100 लाख, 100 लाख का पेटेंट जो कि रिकॉर्ड नहीं है तो रिकॉर्ड कर लेंगे। नेटवर्थ दे रखा 200 करोड़, नेटवर्थ है 200 करोड़, लॉन्ग टर्म डेट है 400 करोड़, लॉन्ग टर्म डेट है 400 करोड़, और जनरेट रेवेन्यू कितना है 84 करोड़। किस्मत खराब है, इसी को उन्होंने नौपेट माना। तो, तो पेटेंट रिकॉर्ड करना तो वो पेटेंट 100 करोड़ इधर ऐड होगा किधर, मैं फिर से बोल रहा हूँ नेटवर्थ में ऐड हो जाए। अब टोटल 300 और 400 700 हो गए। इसके अलावा 365 दिन का गवर्नमेंट बॉन्ड दे रखा, इसलिए रिस्क फ्री रेट है, हालाँकि इन्होंने इसको केडी मान लिया 10%, टैक्स है ही नहीं। और मार्केट पोर्टफोलियो जनरेट हो रहा 12% रिटर्न, और स्टॉक सेम सेम डायरेक्शन में एक जैसा मूवमेंट होता है, तो इन्होंने यहाँ स्टॉक का रिटर्न माना, इसको इन्होंने के ही माना। मैंने कहा कुछ क्वेश्चन इसमें याद करने, बस 300 इंटू बारह, चार सौ इंटू दस, तो ये आ गया डब्ल्यू एस सी सी और आंसर आ गया ईवा 8.05 करोड़। ठीक है, चल रहा है आगे। Question number 5, the following information is given for three companies that are identical except for the रखी, ये तीन कंपनी दे रखा है, नाम है orange, grape and apple. Total invested capital है, इसमें डेट टू एसेट, एसेट है ये, है ना, मतलब सर इतना डेट हुआ 80 तो 20 क्या हो गया हमारा इक्विटी। तो डेट एक लाख एक लाख एक लाख, ये अस्सी हजार हो गए, ये पचास हजार हो गए और ये बीस हजार हो गए।
Post tax cost of, pre tax cost of debt, तो आफ्टर टैक्स कर लिया, टैक्स है थर्टी फाइव परसेंट, तो हमने उसको आफ्टर केडी निकाल ली। अब देखना इक्विटी कितने का है भैया, ये है डेट तो इक्विटी है बीस का, ये पचास तो इक्विटी पचास का, और के ई शायद दिया हुआ है सर, दिया हुआ है के, और के ई दिया है तो सीधा हमने क्या निकाल लिया, डब्ल्यू एस। मांग क्या रहा है सर, सबसे पहले डब्ल्यू एस सी सी मांगा तो डब्ल्यू एस सी सी, उसके बाद ईवा निकालना, तो ईवा तो निकाल लोगे, ईवा ईवा कैसे निकालोगे, NOPAT minus invested capital into W C C. NOPAT कैसे निकलेगा, सबका ईबीआईटी दिया है क्या, यस सर, पच्चीस हजार पच्चीस हजार पच्चीस हजार, तीनों का मैंने लिखा, आफ्टर टैक्स किया तो क्या आ गया, नोपेट इन्वेस्टेड कैपिटल और डब्ल्यू सी सी क्या, तो ये आ गया हमारा ईवा। अब बताओ ईवा किसमें सबसे ज्यादा है सर, इसमें, तो ये कंपनी सबसे ज्यादा अच्छी मानी जाएगी। Based on the EVA which company would be considered for best investment, simple सी बात है जिसका ईवा हाईएस्ट हो। अगर प्राइस अर्निंग रेशियो ग्यारह है तो बताइए प्राइस क्या होगा, उसके लिए ईपीएस निकालना पड़ेगा, ईबीआईटी मालूम है, चलो सर काम करें, ईबीआईटी मालूम है, इंटरेस्ट है तो ईबीटी आ गया, माइनस हुआ टैक्स, तो earning of number of share से तो ईपीएस आ गया, प्राइस अर्निंग रेशियो से, से मल्टीप्लाई किया तो ये एमपीएस आ गया। उसके बाद उन्होंने मार्केट कैप मांगा है तो कुछ नहीं है, number of shares into MPS करोगे तो मार्केट कैप आ जाएगा। इसमें कुछ याद और कुछ समझने वाली बात नहीं है, बहुत सिंपल सा टॉपिक था, ठीक है जी। चलो जी आगे देखें क्वेश्चन नंबर सिक्स, हालांकि टी वाई के इलेवन है बट इसको इसमें कुछ भी ऐसा नहीं है जो करवाया जाए। सर इसको कट कर सकते हैं कि कट कर सकते हैं, हंड्रेड परसेंट कट ही करोगे, रिपीट क्वेश्चन है, क्यों डाला इंस्टीट्यूट। क्वेश्चन नंबर सेवन मुझे अच्छा लग रहा है, अगर देखोगे ए एफ एम मॉड्यूल में तो टी वाई के नाइन मिले। एक बार देखिए क्या question, yes. With the help of following information of Jatayu Limited, equity capital दिया, रिजर्व दिया, टेन परसेंट डिबेंचर दिया, कॉस्ट ऑफ इक्विटी दिया और फाइनेंशियल लीवरेज दिया। ये एक नई चीज़ है, इसी की वजह से। और sir degree of financial leverage का फॉर्मूला होता है EBIT divided by EBT. Sir ये क्यों करवाया जा रहा है, फाइनेंशियल लीवरेज की क्या ज़रूरत है नोपेट में या ईवा निकालते समय, क्योंकि ईबीआईटी मिसिंग है और ईबीआईटी के लिए हमको फाइनेंशियल लीवरेज का यूज। ओके तो सर ये वन पॉइंट फाइव फाइनेंशियल लेवरेज दे रखा है, ईबीआईटी है और ईबीआईटी में से चार सौ का दस परसेंट चालीस लाख इंटरेस्ट माइनस होगा तो फाइनली ईबीआईटी मिल गया एक सौ बीस लाख। बस यही था इसमें। उसके बाद तो क्वेश्चन में कुछ बचा नहीं है, सीधा केडी निकाला, डब्ल्यूसीसी निकाल लिया और फिर आंसर निकाल लिया। मतलब यार अब कुछ नहीं था। ये क्वेश्चन क्यों स्पेशल है, सिर्फ इसलिए क्योंकि फाइनेंशियल लेवरेज की मदद से ईबीआईटी निकाल।
क्वेश्चन नंबर एट याद रखना कि चेंज किया गया है थोड़ा। क्या चेंज किया गया है मैं आपको ये इनकम स्टेटमेंट थी, इसमें खास बात क्या है इस क्वेश्चन बैड डेट्स प्रोविजन है चालीस लाख, इसका एडजस्टमेंट है प्रोविजन फॉर बैड डेट्स का। ओके, तो सबसे पहला काम है भाई आपको ईवा निकालना है। ईवा निकालना है तो एक तो हमको इंटरेस्ट ये दिया है तीन, और सर डेट है क्या? नहीं, डेट है दो सौ, दो सौ का डेट, इंटरेस्ट कितना है तीस, तो क्या परसेंटेज निकल सकता है? तीस डिवाइडेड बाय दो सौ, पंद्रह परसेंट। और सर टैक्स का रेट कितना है? टैक्स का रेट दिया है शायद, और टैक्स का रेट कितना दिया है? थर्टी परसेंट, तो उस हिसाब से मैंने के डी निकाल दिया टेन पॉइंट फाइव, ठीक है। और सर के ई, के ई शायद निकल कर दिया उन्होंने, के ई निकल कर दिया है बारह परसेंट, तो मेरे ख्याल से और समस्या नहीं है। के ई है हमारा बारह परसेंट। अब हमारे पास इक्विटी कितने के हैं? सोलह सौ इंटू बारह, और सर डेट कितने हैं? दो सौ इंटू टेन पॉइंट फाइव डिवाइड, तो ये आ गया मेरा W C C eleven point eight three. इसी का जैसा क्वेश्चन है हमारे ए एफ एम मॉड्यूल में इलस्ट्रेशन नंबर फाइव में। अब ना मैं खुश किससे सर, प्रोविजन, अ, क्योंकि ये हमारा नॉन कैश एक्सपेंडिचर है तो ये एड बैक हो जाता है, पर मुझे बहुत सारी बात नहीं, बहुत सारे एडजस्टमेंट है जो प्लस माइनस करने होते हैं। हम प्रोविजन की बात करोगे प्रोविजन ऐड होगा। बस एक दिक्कत थी मुझे, दिक्कत ये थी कि टैक्स का ना यही वाला अमाउंट उन्होंने माइनस किया था जो मुझे सही नहीं लग रहा था। मुझे लग रहा था कि मुझे आठ सौ में से माइनस करना चाहिए, इंस्टीट्यूट ने सुधार दिया है। सर ये ए एफ एम अपडेट में डालोगे कि हाँ, उन्होंने आठ सौ का थर्टी कितना परसेंट था यार, आठ सौ इंटू थर्टी फाइव परसेंट, यहाँ उन्होंने प्रॉपर दो सौ अस्सी ले लिया और वही होना चाहिए था। मैंने ऑब्जेक्शन भी लिया था कि दो सौ इकतीस नहीं होना चाहिए, गलत है ये टोटली। अ, अगर आप कुछ पुराने जमाने के क्वेश्चन पेपर उठाकर देखोगे तो फंस जाओगे। प्लीज उन्होंने पुराने जमाने के क्वेश्चन पेपर देखोगे, सजेस्टेड देखोगे तो आप खुद फंस जा, जाओगे, प्लीज मत देखना। दो सौ इकतीस मत लेना, जो लॉजिकल है ई बी I T का ही हम, मतलब हम आठ सौ का सीधा कितना परसेंट लेते हैं, थर्टी फाइव परसेंट लेते हैं, थर्टी परसेंट सॉरी, आठ सौ का थर्टी परसेंट तो दो सौ चालीस, सॉरी।
दो सौ चालीस यहाँ से माइनस हो जाएगा, इसकी वजह से ये चेंज हो जाएगा आठ सौ माइनस दो सौ चालीस प्लस चालीस, तो सर ये छः सौ हो जाएगा। बस इतना ही था, ये चेंज हुआ है। प्लीज़ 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 प्लीज़। और कहाँ डालोगे सर इसको? इसको मैं, अ, ए एफ एम अपडेट करके है उसमें भी डालूँगा। ये वाला एक फॉरेक्स का भी क्वेश्चन। ओके, तो सर यहाँ क्या करना है, छः सौ करना, ये तो ठीक है। बस एक खास बात क्या, प्रोविजन को एड बैक करना पड़ेगा। दूसरा, इन्वेस्टेड कैपिटल कैसे निकाल, उन्होंने कहा सोलह सौ ये है, अब जो प्रोविजन है वो डेटर से भी तो माइनस हुआ होगा, तो बोले उधर प्लस होगा, ठीक है, पर उधर प्लस होगा तो इधर भी तो लाइबिलिटी में भी तो भाई बैलेंस शीट बराबर करना है, तो लाइबिलिटी में भी तो प्लस करना पड़ेगा, यस। और कहाँ प्लस होगा, इक्विटी में, तो उन्होंने इक्विटी में प्लस कर दिया, मतलब यहाँ सोलह सौ चालीस ले लिए, यहाँ दो सौ ले लिया, तो टोटल अठारह। तो इन्वेस्टेड कैपिटल में डाला अठारह सौ चालीस इंटू इलेवन पॉइंट एट थ्री, तो फाइनल ये आ गया। इसको ठीक कर लेना, ईवा अठारह सौ चालीस into eleven point eight three percent minus छः सौ, तो फाइनल ईवा आ गया थ्री एटी टू पॉइंट। इस क्वेश्चन में खास बात क्या थी, इस क्वेश्चन में खास बात थी प्रोविजन फॉर डाउटफुल, बाकी और कुछ नहीं। और आईसीएआई ने जो गलतियां किया था उसको ठीक कर दिया। क्वेश्चन नंबर नाइन कट कर सकते हो, ऐसा क्वेश्चन हम ऑलरेडी कर चुके हैं। Question number eleven, question number eleven देखते हैं, अच्छा क्वेश्चन दिख रहा है मुझको, हालांकि एग्जाम में आया हुआ है। Following is the information of Messrs D Y Limited for the year ended. तो सेल्स है, ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस इंक्लूडिंग इंटरेस्ट, हमें तो इंटरेस्ट हटा के माइनस करना पड़ेगा ना। दो सौ पचास का आठ परसेंट ये इंटरेस्ट का अमाउंट है, तो दो सौ पचास का आठ परसेंट तीस। इक्विटी शेयर कैपिटल है, रिजर्व है, तो सर ये दोनों मिलाकर हो गया फाइव हंड्रेड। मार्केट वैल्यू दिया है डी वाई लिमिटेड, टैक्स का रेट है, रिस्क फ्री रेट है, ये आर एफ दिया है, आर एम दिया है, तो शायद ये आपको कह निकालने के लिए बोलेगा के। और बीटा कौन सा दिया, इक्विटी। याद रखना एक और क्वेश्चन आएगा जिसमें एसेट बीटा दिया रहेगा, तब गियरिंग ऑफ बीटे का यूज होने वाला है। और सर ये दिया तो इससे मैंने केडी निकाल लिया। अब हमने क्या किया सर, दो सौ, दो सौ पाँच, पाँच सौ इंटू फोर्टीन और रेट कितने का, दो सौ पचास, दो सौ पचास इंटू फाइव, सात सौ पचास, तो ये आ गया मेरा W S C C eleven point two percent, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। आगे जाओ। अब ईवा के लिए सेल्स ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस पूरे माइनस नहीं किया, उसमें इंटरेस्ट भी जुड़ा हुआ था छह सौ बीस में, बीस इंटरेस्ट, तो मैंने सिर्फ छह सौ माइनस किया, ई बी आई टी आ गया, टैक्स माइनस किया तो नौ पेट आ गया। और इसके बाद तो आपको पता है।
अब बात होती है मार्केट वैल्यू एडेड। तो मार्केट वैल्यू एडेड में book value of company DY limited का बुक वैल्यू 250 प्लस 250 200 प्लस, और डीवाई लिमिटेड का मार्केट वैल्यू डीवाई लिमिटेड का दिया हुआ है, इक्विटी का नहीं दिया। ठीक है सर, इन दोनों को माइनस किया तो 150 लाख आ गया। इस क्वेश्चन कुछ खास बात नहीं। ओके, तो पहला पॉइंट हमारा खत्म हुआ, इकोनॉमिक वैल्यू एडेड। अब दूसरा पॉइंट करेंगे हम, this is valuation of firm. ये कॉन्सेप्ट अच्छा है, अच्छा क्वेश्चन भी है इसमें। सर वैल्यूएशन ऑफ फर्म बोलो या फिर वैल्यूएशन ऑफ बिजनेस बोलिए, या फिर आप इससे वैल्यू इंटरप्राइज वैल्यू बोलिए, ठीक है, ओके। तो अब वैल्यूएशन कैसे किया जाता है, तो तीन टाइप से मैंने तीन कैटेगरी में बांटा था, assets based valuation, earning based valuation और cash flow based valuation. Sir assets based, भाई बिजनेस की वैल्यू करना है, एक ये तरीका है यार बिजनेस की वैल्यू करना, तो क्या एसेट्स है क्या लायबिलिटी, एसेट्स में से लायबिलिटी माइनस करो बिजनेस की वैल्यू आ जाएगी, सिंपल है। उसमें एक मेथड है नेट एसेट वैल्यू मेथड या बुक वैल्यू मेथड, उसमें asset minus liability book value लेना, दैट्स, हालाँकि इसे नेट एसेट भी नहीं बोलना चाहिए, नेट एसेट में एक्चुअल में मार्केट वैल्यू लिया जाता है, तो रियलाइजेबल वैल्यू मेथड या नेट एसेट इसको बोलना चाहिए नेट एसेट। हालाँकि आईसीएआई ने नोट्स लिख रखा है, मैं तो ये बोलूँगा रियलाइजेबल वैल्यू। एसेट्स की बुक वैल्यू लायबिलिटी की बुक वैल्यू माइनस करोगे तो बुक वैल्यू मेथड। अगर आप कहोगे कि नहीं भाई आज अगर हम एसेट्स बेचेंगे तो बुक वैल्यू पर थोड़ी नहीं बिकेगी, वो तो मार्केट वैल्यू पे बिकेगी, और मार्केट वैल्यू बताएगा, तो आपको एसेट्स की मार्केट वैल्यू लेना, माइनस लायबिलिटी की पेएबल वैल्यू लेना, जो भी माइनस करोगे उसका नाम आ जाएगा वैल्यू ऑफ फर्म। और तीसरा रिप्लेसमेंट मेथड, इसमें क्या होता, इसमें हम ये कहते कि अगर हम आज इस एसेट को रिप्लेस करके नई एसेट लगाए तो उसकी क्या वैल्यू होगी। हालाँकि इन सब का यूज नहीं होता, बहुत कम, एक आध दो क्वेश्चन है उसमें मैं discuss. Earning based, earning based valuation क्या होता है, जिससे हम यहाँ मार्केट प्राइस कैसे निकालते हैं शेयर की, sir EPS into price earning ratio. बस यहाँ ईपीएस को ना लेकर आप पूरा टोटल अर्निंग्स लेते हो, इनटू प्राइस अर्निंग रेशियो ले लेना, या फिर अर्निंग को कैपिटलाइज कर देना, जिसको बोलते हैं अर्निंग कैपिटलाइज। इसका भी बहुत कम यूज होता है, जो यूज होता भाई इसका यूज होता cash flow, free cash flow for the firm, F C F F, free cash flow from firm, इसका ज्यादा यूज होता है, दिस इज मोस्ट इंपॉर्टेंट, ठीक है। देखिए क्या, यस, मैंने डिस्कस किया था आपसे यार F C F F capital budgeting क्या सबको याद है? क्या सी एफ ए टी निकालना आता है सबको? यस सर। सेल्स में से ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस माइनस कर एबिडा आता है, माइनस डेप्रिसिएशन तो ईबीआईटी आता है, टैक्स माइनस करो तो नोपेट आता है, फिर डेप्रिसिएशन एड बैक करते तो सी एफ ए टी आता है, कोई दिक्कत की बात नहीं। कैपिटल बजटिंग में और बिजनेस वैल्यूएशन में अंतर क्या है? अंतर यह है कि हम बिजनेस वैल्यूएशन में हम कहते हैं कि हम, हम ये एनपीवी नहीं निकाल रहे, कैपिटल बजटिंग में एनपीवी निकलता है। बिजनेस वैल्यूएशन में हम कहते हैं कि अगर हम सामने वाली कंपनी को खरीदेंगे तो उससे कितना पैसा आएगा, उसका प्रेजेंट वैल्यू, फिर हम डिसाइड करेंगे कि अब आपको हम कितना देने को तैयार हो। बात समझने की कोशिश करना। अगर मैं सामने वाली ख-, कंपनी को खरीदता हूँ तो क्या करूंगा, मैं सामने वाले प्रोजेक्ट कंपनी को खरीद रहा हूं तो उससे माल बेचूंगा प्रोडक्ट बना के, बहुत अच्छी बात है, सेल्स तो होगा, ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस भी होगा, ये सब होगा, मतलब सीधा सी एफ ए टी आ जाएगा। पर दिक्कत क्या है कि जब भी आप बिजनेस खरीदते हो तो उसमें हर साल कैपिटल एक्सपेंडिचर हर साल लगते हैं, तो हम कहते हैं यार हर साल कैपिटल एक्सपेंडिचर लगते हैं, हर साल वर्किंग कैपिटल लगता, तो उसके वो सब माइनस करने के बाद हमारे पास पैसा बचेगा ना, उसको बोलते हैं F C F F, free cash flow. मतलब अब उसमें से कुछ माइनस नहीं करना, वो फर्म के लिए फ्री कैश फ्लो है, अब कुछ माइनस करने का नहीं बचा है। इसलिए हमें इस सी एफ ए टी में से दो चीजें और माइनस करना होता, एक कैपिटल एक्सपेंडिचर और एक चेंज इन वर्किंग कैपिटल, मतलब वर्किंग कैपिटल जो एडिशनल लगता है वो जो आएगा उसका नाम रहेगा एफ सी एफ एफ, और उसको हम डब्ल्यू ए सी सी से डिस्काउंटिंग करते हैं, डब्ल्यू ए सी सी जो कि कौन से बेसिस पे लेना, मार्केट वैल्यू। याद रखना ईवा जो कर रहे थे ना, ईवा में आईसीएआई ने हर क्वेश्चन बुक वैल्यू मेथड से कर रखा, W A C C book value method से निकाल के रखा ईवा में, लेकिन इसमें हमेशा हमें W A C C market value weight से ही लेना। तो अगर एफ सी एफ एफ को आप डिस्काउंटिंग करोगे डब्ल्यू ए सी सी से तो जो आएगा उसी का नाम रहेगा वैल्यू ऑफ फर्म, या उसी का नाम रहेगा इंटरप्राइज वैल्यू, या उसी का नाम रहेगा वैल्यू ऑफ बिजनेस। और वैल्यू ऑफ फर्म में से अगर वैल्यू ऑफ डेट माइनस करोगे तो जो आएगा उसका नाम क्या रहेगा, value of equity. Value of equity निकालने का और एक अप्रोच है जिसको बोलते हैं F C F E, free cash flow for equity. ये क्या नाम था, free cash flow for firm. Okay, तो अब ध्यान से देखना, क्या इसमें कहीं भी इंटरेस्ट माइनस हुआ है क्या? सर ईबीआईटी में सीधा सीधा टैक्स माइनस कर दो और डब्ल्यू ए सी सी से डिस्काउंटिंग करो। यहां ऐसा नहीं होता, यहाँ ईबीआईटी में से इंटरेस्ट भी माइनस होगा, मतलब सर डेट वाले को जो देना दे दिए, यस, उसके बाद जो बचा तो वो क्या आ गया, पैट डेप्रिसिएशन एड बैक हो गया। ठीक है सर, यहां तक हो गया। अब इसमें से दो चीजें माइनस करना, कैपिटल एक्सपेंडिचर और चेंज इन वर्किंग कैपिटल। पर सुनो, मान लो सर, मान लो एग्जांपल के लिए कैपिटल एक्सपेंडिचर लग रहा है दस लाख के, तो दस लाख जो लगता है ना वो हमेशा पूरा डेट वाला या इक्विटी वाला वही खर्च नहीं करता। हमारा अनुमान रहता यार दस लाख रुपए लगने वाला है ना, तो कुछ पैसा डेट से ले लेते, कुछ पैसा इक्विटी से। तो यार सिक्सटी परसेंट डेट से और फोर्टी परसेंट इक्विटी से। तो यहाँ जो कैपिटल एक्सपेंडिचर होगा ना, ओनली इक्विटी पोर्शन माइनस करेंगे। टेक्निकल है ना यार, वो क्लास देखना पड़ेगा। सिर्फ इक्विटी पोर्शन माइनस करना, मतलब इक्विटी वाले कितना कंट्रीब्यूट करते, तो वो कंट्रीब्यूट नहीं करेंगे भाई, हम आपकी अर्निंग में से कम कर देंगे ना। ये अल्टीमेटली किसका पैसा, आप ही का तो है, उसी में से मैं कम कर दूँगा। इसका एक क्वेश्चन है भाई, इसका एक ही क्वेश्चन है, इसको देख लेंगे, पर ये वाला मेन है हमारा, ठीक है। ओके, एग्जाम्पल से समझे क्या? यस सर, एक दो एग्जाम्पल से समझते तब बात समझ। एक क्वेश्चन लिया मैंने, हमें क्या निकालना, वैल्यू ऑफ बिजनेस निकालना या एंटरप्राइज वैल्यू निकालना। एफ सी एफ एफ दिया है आठ लाख, बारह लाख, बीस लाख, तीन साल तक। चौथे साल का एफ सी एफ एफ दिया है पंद्रह लाख, के ओ दिया बारह परसेंट, ग्रोथ रेट है four percent per annum after four year. मतलब पहले साल आठ लाख आएगा, फिर बारह लाख, फिर बीस लाख, फिर पंद्रह लाख, और पांचवें साल से ग्रोथ रेट कितना हो जाएगा हमारा, ग्रोथ रेट हो जाएगा चार परसेंट। तो ठीक है, मतलब सर हमें पी फोर निकालना पड़ेगा। यस, पांचवें साल से ग्रोथ रेट परपेचुअल हो जाएगा। तो सबसे पहले मैंने टर्मिनल, इसको बोलते हैं टर्मिनल वैल्यू, ये निकाला पंद्रह lakh into one point zero four K E minus G, और उसके बाद आठ लाख, बारह लाख, बीस लाख और पंद्रह लाख और टर्मिनल वैल्यू को भी डिस्काउंटिंग किया तो फाइनल आ गया मेरा this is value of business या वैल्यू ऑफ फर्म। ठीक है, अब मेन बात है एफ सी एफ एफ निकाला कैसे जाता है, इस पे ज़्यादा फोकस। ठीक है सर, हम तैयार हैं। सर सेल्स दिया पच्चीस लाख, वेरिएबल कॉस्ट है थर्टी परसेंट और फिक्स कॉस्ट है दो लाख। इन दोनों को अगर ऐड कर दिया जाए तो इसको बोलते हैं ऑपरेटिंग एक्सपेंस या ऑपरेटिंग कॉस्ट बोलना चाहिए, ऑपरेटिंग एक्सपेंडिचर नहीं, ऑपरेटिंग कॉस्ट। ओके, और इसमें डेप्रिसिएशन भी इंक्लूड है। ठीक है भाई, एक्स नहीं, एक्सक्लूडिंग डेप्रिसिएशन, डेप्रिसिएशन अलग से एक लाख पच्चीस, इंटरेस्ट है, टैक्स है, एफ सी एफ एफ निकालना। तो देखो ध्यान से, sales minus operating expenses, operating cost, तो ये आ गया इब्डा। इसमें से क्या माइनस किया मैंने, डेप्रिसिएशन, तो ये आ गया ए बी I T. फिर माइनस किया टैक्स, तो ये आ गया नॉपेट। अब ध्यान से देखना, सर डेप्रिसिएशन तो वापस एड बैक करना ही पड़ेगा, यस कर दिया। और सर हमको कैपिटल एक्सपेंडिचर मालूम है क्या, चेक करो कहीं ना कहीं कैपिटल एक्सपेंडिचर होगा, ये मैंने अलग से लिखा। कैपिटल एक्सपेंडिचर एक लाख अस्सी हज़ार और बत्तीस हज़ार है चेंज इन वर्किंग कैपिटल, तो ये आ गया, इसका नाम क्या है, एफ सी एफ एफ। अब हम एक चाल चलते हैं, सुनना।
हम कहते हैं यार डेप्रिसिएशन एड बैक करते हैं और कैपिटल एक्सपेंडिचर माइनस करते हैं। तो यार हम डेप्रिसिएशन एड बैक ना करें और कैपिटल एक्सपेंडिचर एक लाख अस्सी हजार माइनस ना करके इसको हम एड बैक ही ना करें, और जो माइनस करे ना वो ऐसा करे एक लाख अस्सी हजार माइनस एक लाख पच्चीस हजार। हम जब माइनस करें तो सिर्फ पचपन हजार ही माइनस करें, ठीक है, बात समझ रहे हो ना। हर साल डेप्रिसिएशन लगना, हर साल कैपिटल एक्सपेंडिचर होना है, तो यार हम ये जो डिफरेंस आ रहा ना यही माइनस करें, मतलब कैपिटल एक्सपेंडिचर माइनस डेप्रिसिएशन, एक ही तो बात है, सीधा माइनस कर। और चेंज इन वर्किंग कैपिटल तो माइनस करना ही है। ये जो आएगा, हालाँकि आंसर एक ही आएगा, पर ये ज्यादा अच्छा है, कैपिटल एक्सपेंडिचर में से हम डेप्रिसिएशन सेट ऑफ कर देते। उसके पीछे मैंने लॉजिक भी दिया था कि हर साल जब हम बिजनेस में पैसा लगाते हैं तो हर साल फिक्स एसेट डेप्रिशिएट होता है, और जितने रुपए से जनरली जब एक परपेचुअल ग्रोथ हो जाती है तो जितने रुपए से डेप्रिसिएशन होता है उतने का हम फिक्स एसेट खरीदते हैं। It means हम बिजनेस को स्टेबल रहने देते हैं, यार ऐसा ना हो कि फिक्स एसेट कम पड़ जाए, जितना डेप्रिसिएशन लगा चलो और फिक्स एसेट खरीद लेते। खैर अभी बहुत ज़्यादा कॉन्सेप्ट की अगर मैं कहता हूँ ईबीआईटी है तीन लाख, टैक्स है चालीस परसेंट, कैपिटल एक्सपेंडिचर और डेप्रिसिएशन बराबर है, फिर तो कुछ है नहीं है। कैपिटल एक्सपेंडिचर है बराबर है डेप्रिसिएशन के, मतलब कैपिटल एक्सपेंडिचर ऑफसेट कर रहा है किसको, डेप्रिसिएशन इक्वल है। तो उसमें एफ सी एफ एफ कैसे निकालोगे, कुछ ना, ईबीआईटी माइनस टैक्स करोगे तो यही एफ सी एफ एफ आ गया, यही नोपेट आ गया, एक ही बात है। कुछ एग्जाम्पल नंबर फाइव, मेरे ख्याल से लास्ट एग्जाम्पल है, अच्छा एग्जाम्पल है, बिल्कुल ध्यान से करना पड़ेगा मेरे साथ। क्लियर सर? बेस ईयर ये इंपॉर्टेंट है भाई। सर सेल्स दिया है पाँच लाख, ठीक है। ऑपरेटिंग एक्सपेंडिचर है सर एक लाख पच्चीस हजार इंक्लूडिंग डेप्रिसिएशन, मतलब डेप्रिसिएशन अलग से माइनस नहीं करना। टैक्स का रेट है थर्टी परसेंट, कैपिटल एक्सपेंडिचर है one lakh forty five thousand और डेप्रिसिएशन है थर्टी थाउजेंड। लिखा है sales and operating expenditure will grow by fifteen percent in next three years. क्या चीज? सेल्स और ऑपरेटिंग एक्सपेंडिचर कितने परसेंट से बढ़ेंगे? पंद्रह परसेंट से बढ़ेंगे आने वाले तीन साल तक, और उसके बाद दस परसेंट परपेचुअल हो जाएगी। Capital expenditure net of depreciation grow होगा पंद्रह परसेंट तक नेक्स्ट थ्री इयर्स, और चौथे साल से कैपिटल एक्सपेंडिचर और डेप्रिसिएशन बराबर हो जाएँगे। कैपिटल एक्सपेंडिचर और डेप्रिसिएशन में ग्रो नहीं होगा, वो दोनों इक्वल हो जाएँगे। वर्किंग कैपिटल जो है वो सेल्स का टेन परसेंट रहेगा, ये इंपॉर्टेंट है भाई। डब्ल्यू ए सी सी दिया है, आपको निकालना वैल्यू ऑफ फर्म।
जब भी ऐसा आएगा अब हमें स्टेटमेंट बनाना पड़ेगा। कितने साल, एक दो तीन, क्योंकि यहाँ ग्रोथ रेट कितना है सर, यहाँ ग्रोथ रेट है पंद्रह परसेंट, और सर तीसरे साल के बाद से ग्रोथ रेट कितना है दस परसेंट। तो सर आप तीन साल तक का बनाइए और काम हो जाएगा। नहीं, अब सुनना, चौथे साल में एक दिक्कत है, हर चीज ग्रो होगी, हर चीज दस परसेंट से ग्रो होगी, सिर्फ एक के, वह कैपिटल एक्सपेंडिचर माइनस डेप्रिसिएशन और वर्किंग कैपिटल। इसलिए मुझे चौथे साल का बनाना पड़ेगा। यहाँ बच्चे बहुत ज्यादा कंफ्यूज हैं, उनका कहना है सर तीन साल का ग्रोथ रेट तो हमको मालूम है, तीन साल तक का कितना परसेंट, कितना परसेंट है, पंद्रह परसेंट। तो सर चौथे साल का यहाँ का अगर हमको टर्मिनल निकालना है तो पी फोर लेना पड़ेगा, सॉरी पी थ्री निकालना है, डी फोर लेना पड़ेगा या F C F F four लेना पड़ेगा। तो उनका कहना सर हम ये नहीं लिख सकते क्या, two one one two one four four one zero one point कितना परसेंट से ग्रोथ हो रहा है उसके बाद दस परसेंट से one point one zero divided by, नहीं ले सकते ना भाई, ये थोड़ी दस परसेंट से बढ़ रहा है, उसकी वजह क्या मालूम, ये सारी चीजें टेन परसेंट से बढ़ी पर ये टेन परसेंट से नहीं बढ़ रहा है और ये भी टेन परसेंट से नहीं बढ़ रहा, तो आप नहीं ले सकते, आपको चौथे साल का बनाना ही पड़ेगा फोर्थ ईयर। हाँ बोलो, हाँ सर काम करे, यस। तो पहले भाई सेल्स से स्टार्ट करते सर, बिना हम सेल्स से नहीं भी स्टार्ट करेंगे तो भी चलेगा कि यस। कितना सेल्स दिया, पाँच लाख, कितने परसेंट का ग्रो हो रहा है सर, टेन परसेंट का, नहीं फिफ्टीन परसेंट का, तो one point one five into पाँच लाख, पाँच लाख पचहत्तर हजार, six six one seven six zero into one point one zero. ठीक है सर, यहाँ तक कोई दिक्कत। ऑपरेटिंग कॉस्ट भी पंद्रह परसेंट, पंद्रह परसेंट और फिर टेन परसेंट। तो sir A B I T आया, सर ए बी I T को सीधा बढ़ा देते तो, हाँ बिल्कुल सही, सीधा ई बी I T को बढ़ाते हैं, मतलब कितने परसेंट से, फिफ्टीन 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 और टेन, तो भी काम चल जाता ना सर। टैक्स तो नोपेट आया सर, नोपेट को ही सीधा बढ़ा देते तो भी काम चल जाता। अब ध्यान से यहाँ तक तो आप कर लोगे। अब मैंने क्या किया, कैपिटल एक्सपेंडिचर में से डेप्रिसिएशन माइनस कर दिया, तो सर ये आ गया एक लाख पंद्रह हजार, और लिखा हुआ है कि आने वाले तीन साल तक ये पंद्रह परसेंट से ग्रो होगा, fifteen percent, fifteen percent, fifteen percent, और फोर्थ ईयर में ये दोनों बराबर हो जाएगा, मतलब वहाँ स्टेबल ग्रोथ हो जाएगा। जितना कैपिटल एक्सपेंड, जितना डेप्रिशिएट होती होगी एसेट, उतने का हम कैपिटल एक्सपेंडिचर खरीद मतलब कर देते हैं। अब जो टाइम लगेगा वो लगेगा वर्किंग कैपिटल। प्लीज हाथ जोड़ के विनती है, वर्किंग कैपिटल में कोशिश करना कि शॉर्टकट ना मार।
ओके, तो सर वर्किंग कैपिटल कैसे होगा वो मैं बता रहा हूँ। लिखा है वर्किंग कैपिटल भी पंद्रह परसेंट से ग्रो होगा, ऐसे ये शब्द नहीं लिखे, शब्द लिखे, अगर लिख, अगर ये शब्द लिखे होते तो हमारे पास और दूसरे तरीके हैं। लिखा कि वर्किंग कैपिटल जो होगा वो सेल्स का टेन परसेंट रखना पड़ेगा। तो हमने एक वर्किंग नोट बनाया और कहाँ से, बेस ईयर से लिया हो, base year one two three, sales हमको पता है पाँच लाख, ये ये ये। वर्किंग कैपिटल कितना रखना है हमको, ten percent, ten percent, ten percent, ten percent, ten percent, ten percent. अब पहले से है पचास हजार और अभी है फिफ्टी सेवन फाइव हंड्रेड, सबसे डिफरेंस है और it means हमें एडिशनल वर्किंग कैपिटल लगेगा सात हजार पाँच सौ। ऐसे ही ये तो बोलो डिफरेंस कितना लगेगा आठ से, मतलब सर ये भी तो पंद्रह परसेंट से बढ़ रहा होगा। यस बिल्कुल, सात हजार पाँच सौ प्लस पंद्रह परसेंट, वाओ सर ये भी प्लस पंद्रह परसेंट, यस सर आप दस परसेंट से बढ़ा देते नहीं ना भाई, यही गड़बड़ हो जाएगा आपसे। बस मैं आपसे बोल रहा हूँ यहाँ खेल खत्म हो जाएगा आपका, बस ये मुश्किल काम है। ये प्यार से जो भी डिफरेंस है वो लिखते रहो, that's it, यही खेल खत्म होगा अगर होगा। बस इसको उठाकर लिख देंगे this is change in working capital, और जो आया इसका नाम क्या रहा, एफ सी एफ। और इसको डब्ल्यू सी सी से डिस्काउंटिंग करोगे तो जो आएगा उसका नाम क्या रहेगा, वैल्यू ऑफ फर्म। ओके, और ये मैंने निकाला और फिर पर ये F C F F four है, के ई माइनस जी किया, के ओ माइनस जी, तो ये आ गया टर्मिनल वैल्यू, इसको भी डिस्काउंटिंग किया तो वही आ गया वैल्यू। ठीक है, हो गया। क्या अब हम क्वेश्चन के लिए तैयार हो चुके हैं? यस, तो स्टार्ट करेंगे क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन हमारी बुक से और ए एफ एम का टी वाई के सेवन। चलो तो पहला क्वेश्चन देख रहा है बिजनेस वैल्यूएशन का, मतलब, मतलब valuation of firm, F C F F F. Question number fifteen है और ये है टी वाई के सेवन। देखिए एक बार देखो, following information are available in respect of X Y Z which is expected to grow higher rate for four years. शुरू के आने वाले चार साल तक ग्रोथ रेट हाई रहेगा, ठीक है, और उसके बाद स्टैब्लिश हो जाएगा, ठीक है। बेस ईयर की इंफॉर्मेशन दिया है, रेवेन्यू है दो हज़ार करोड़, ईबीआईटी चाहिए था हमको, ईबीआईटी दे दिया है, thank God. EBIT कितना है भाई, तीन सौ करोड़। तो सर रेवेन्यू क्यों दिया है, वर्किंग कैपिटल के लिए रेवेन्यू दिया हो। कैपिटल एक्सपेंडिचर और डेप्रिसिएशन नेट करके देखोगे तो अस्सी करोड़ का ये दिख रहा है।
Information for high growth and stable growth. High growth मतलब शुरू के चार साल तक रेवेन्यू और ईबीआईटी में कितने परसेंट का ग्रोथ है, बीस परसेंट, और चार साल बाद स्टेबल में कितने परसेंट का है, टेन परसेंट। ऐसी capital expenditure net of depreciation twenty percent का ग्रोथ है और ठीक चार साल बाद ये दोनों इक्वल हो जाएगा। ठीक है जी। इसके अलावा रिस्क फ्री यहाँ अलग है, यहाँ अलग है, बीटा यहाँ अलग है, यहाँ अलग है, market risk premium R M minus R F और pre tax cost of debt, sir इसको पोस्ट टैक्स कर लेंगे। और डेट इक्विटी रेशियो यहाँ वन इस टू वन है, यहाँ टू इस टू थ्री है, मतलब क्यों दिया होगा W A C C? It means वो ये कहना चाहता है कि डब्ल्यू ए सी सी भाई शुरू के चार साल तक कुछ और रहेगा और चार साल बाद कुछ और रहेगा। अब सबसे पहला काम क्या किया जाए, सबसे पहला काम डब्ल्यू ए सी सी निकाल लेते तो टेंशन खत्म। तो सबसे पहले डब्ल्यू ए सी, ठीक, पहले फॉर्मूला लिख दिया के ई का और के डी का। अब बात किसकी कर रहा है, हाई ग्रोथ में डब्ल्यू ए सी सी क्या होगा। तो हाई ग्रोथ में आर एफ कितना था सर, आर एफ था टेन और R M minus R F था सिक्स और बीटा था वन पॉइंट वन फाइव। तो इसको लेकर हमने, इसको लेकर हमने के ई निकाला और आफ्टर टैक्स के डी भी निकाल लिया। मेरे ख्याल से इसमें दिक्कत नहीं। अब वेट कितना था यार, वेट था वन इस टू वन मतलब पॉइंट फाइव पॉइंट फाइव, तो पॉइंट फाइव पॉइंट फाइव के हिसाब से फिर हम लोगों ने डब्ल्यू ए सी सी निकाला जो कि आया थर्टीन परसेंट। मतलब सर हाई ग्रोथ जो शुरू के चार साल है उसमें हम जो डिस्काउंटिंग करेंगे वो थर्टीन परसेंट करेंगे। और सर जब स्टेबल ग्रोथ हो जाएगा मतलब चार साल बाद, तो ऐसे के ई और के डी निकाला और वेट देखना two by five three by five दिया, sorry three by five two by five, इसको ध्यान से करना। टू है डेट और थ्री है इक्विटी, और पहले मैंने के ई ले रखा है इसलिए मैंने थ्री बाई फाइव किया, पॉइंट सिक्स और पॉइंट, तो डब्ल्यू ए सी सी निकल गया बारह परसेंट। पहला काम है हमने डब्ल्यू ए सी सी निकाला। अब उसके बाद सर स्टार्ट कहाँ से करें, एफ सी एफ एफ निकालना। तो एफ सी एफ एफ निकालना आप ई बी I T से स्टार्ट कर सकते हैं। कितने परसेंट का ग्रोथ है, ट्वेंटी परसेंट का, कितने साल तक, चार साल। तो यहाँ से स्टार्ट किया, ये बेस ईयर है, ट्वेंटी परसेंट, पांचवा साल भी बन, बनाना पड़ेगा, दिस इज टर्मिनल ईयर। और यहाँ ग्रोथ रेट कितने परसेंट का है, टेन परसेंट का, रुपीज इन करोड़ में काम हो रहा। तो सर तीन सौ प्लस ट्वेंटी परसेंट मतलब वन पॉइंट टू इंटू तीन सौ, तीन सौ साठ हो गया, चार सौ बत्तीस हो गया, पाँच सौ अठारह हो गया, छः सौ बाईस हो गया, प्लस टेन परसेंट का।
ठीक, टैक्स तो नोपेट आ गया सर, सीधा नोपेट से स्टार्ट कर सकते, कर सकते। इसके बाद कैपिटल एक्सपेंडिचर माइनस डेप्रिसिएशन तो हमने ऑलरेडी निकाला था, कितना निकाला था हम लोगों ने सर? हम लोगों ने निकाला था 80। कितने परसेंट का ग्रोथ है? 20%। 80 को 20% से ग्रो किया और यहाँ उन्होंने कहा कि यहाँ सेट ऑफ हो जाए। इसके बाद जो लगेगा टाइम वो किस में लगता है सर? वो लगता है वर्किंग कैपिटल। और वर्किंग कैपिटल के लिए कुछ लिखा है क्या? Yes sir, 25% of revenue. तो हम वर्किंग नोट बनाएंगे और यहाँ रेवेन्यू लिखेंगे, यहाँ 10% और उसका 25%। मतलब सर इसको हम सीधा बढ़ा सकते हैं कि 20% से बिल्कुल बढ़ा, मतलब 1.2 इंटू फाइव हंड्रेड, छः सौ, सात सौ बीस, आठ सौ चौंसठ, वन जीरो थ्री जीरो, बस लास्ट में प्लस टेन परसेंट करो, 114। अब वर्किंग कैपिटल लग कितना रहा है? 100, 120, 144, 172 और 10। ठीक है, ओके सर। वो हमने यहाँ माइनस किया, ये आ गया एफ सी एफ एफ। ये हमको निकालना पड़ेगा, हमको निकालना पड़ेगा वैल्यू ऑफ फर्म कौन सी ईयर का? फोर्थ ईयर का। This is terminal value, F C F F five K O minus G. लेकिन ध्यान रखना यहाँ के ओ कौन सा वाला लेना, स्टेबल ग्रोथ वाला, मतलब 12% निकाला था ना यार, ये वाला लेना पड़ेगा सर, क्योंकि चार स्टेबल ग्रोथ में 12% डब्ल्यू एस सी है। और ये किया तो ये आ गया सर, ग्रोथ में भी चेंज है क्या? ग्रोथ में ग्रोथ, ग्रोथ तो 20% था, फिर 10% था, तो कोई दिक्कत नहीं। ये आ गया 18761। अब हम तैयार हैं। अब इसको डिस्काउंटिंग किससे करोगे? 13 से, इसको भी 13 से, इसको भी 13 से, इसको भी 13 से और इसको भी 13 से, क्योंकि पुल कर रहे हो ना यार। ये यहां तक सर, इसके लिए 12% मत लेना, अब इसको यहां पहुंचाना तो 13% से डिस्काउंटिंग हो, वही हमने किया, 13% से डिस्काउंटिंग किया तो फाइनली ये आ गया, this is value of business. ठीक है, क्वेश्चन अच्छा है, प्लीज करोगे। सिमिलर क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 16, और मेरे ख्याल से इसमें दिक्कत नहीं जाएगी, ये अब आपसे आसानी से बन जाएगी। सर इसको कट भी कर सकते कि कट कर सकते क्योंकि ये रिपीट क्वेश्चन है। एक और सिमिलर क्वेश्चन था क्वेश्चन नंबर 17, हालांकि हमारे मॉड्यूल का क्वेश्चन है टी वाई के 8, पर इसमें कुछ स्पेशल नहीं है सर, इसको भी किया जा सकता है कि कर सकते हो, सेम क्वेश्चन है, कट भी कर सकते हो, रिपीट क्वेश्चन, ये भी कट कर दो। क्वेश्चन नंबर 18, क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, सीधा मैं क्वेश्चन नंबर थर्टी टू पे पहुंचा हूँ। मैं क्वेश्चन नंबर थर्टी टू वाकई अच्छा क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थर्टी टू। और क्या ये आईसीएआई का क्वेश्चन होना चाहिए, पर यहाँ कुछ लिखा नहीं है टीवाई के। क्वेश्चन अच्छा है, क्वेश्चन में कुछ गड़बड़ियाँ है, समझना पड़ेगा। देखा एबीसी इंडिया लिमिटेड अ मार्केट लीडर इन प्रिंटिंग इंडस्ट्री और प्लानिंग कर रहा है डाइवर्सिफाई, ठीक है, business that have recently open by government for private sector. In meanwhile ये सब कहानी दे रखा है। आपसे क्या कह रहा, आप निकालिए कंपनी का वैल्यूएशन करना है, ठीक है। और यहाँ लिखा he is not satisfied with the current market price. तब सर करंट मार्केट प्राइस कितना लिख दिया हुआ है, छियासठ रुपए लिखा हुआ current market price. It means sir यहाँ हमको करंट मार्केट प्राइस निकालना पड़ेगा, मतलब हमें शेयर का प्राइस निकालना पड़ेगा। यस, कौन सी अप्रोच से निकालोगे, एफसीएफ। ध्यान से देखो, डेट दिया है, नंबर ऑफ शेयर्स है, पैट दे रखा है, ईबीआईटी भी दिया हुआ, इंटरेस्ट दिया है, कैपिटल एक्सपेंडिचर है, इसके अलावा डेप्रिसिएशन है। खास बात सुना, जितना कैपिटल एक्सपेंडिचर है उतना ही डेप्रिसिएशन। वर्किंग कैपिटल निकाल कर दे दिया, वर्किंग कैपिटल के लिए ये नहीं बोला कि रेवेन्यू का पच्चीस परसेंट, तो सीधा वर्किंग कैपिटल को बढ़ाते हुए चलेंगे हम, ठीक है। दो हज़ार दस से दो हज़ार चौदह तक ग्रोथ रेट है आठ परसेंट और उसके बाद है six percent. F C F F दो हज़ार चौदह का आपको नहीं निकालना, वो निकाल कर दे दिया, ये ये गड़बड़ सर। तो करे क्या स्टार्ट, स्टार्ट कैसे करें, तो स्टार्ट ऐसे करते सबसे पहले डब्ल्यू ए सी सी, ठीक है। तो क्या क्या चीज चाहिए, सबसे पहले के ई चाहिए। सर के ई दिया है सोलह परसेंट, थैंक गॉड सोलह परसेंट। उसके बाद के डी चाहिए, के डी का formula I one minus tax, पर आई नहीं मालूम। तो अब देखो यार कैसे निकालूंगा, दो सौ अठारह पॉइंट वन टू फाइव का इंटरेस्ट का अमाउंट है और डेट है वन नाइन थ्री फोर। तो सर ये निकल गया इंटरेस्ट, उसको हम आफ्टर टैक्स कर देंगे तो ये आ गया सेवन पॉइंट। सर टैक्स कैसे निकला, टैक्स का रेट भी नहीं दिया, तो देखो टैक्स का रेट कैसे। सर ईबीआईटी है, यस, इंटरेस्ट है, यस, और ईबीटी भी दिया हुआ, ईबीटी निकल गया और पैट दिया हुआ है, तो sir this minus this divided by this, ठीक है सर, ये तो हम निकालेंगे थर्टी सिक्स परसेंट। बहुत अच्छा क्वेश्चन। तो सर अब हमको केई मिल गया, हमको केडी भी मिल गया। अब डब्ल्यू एस सी सी तो चेक करो आपके पास इक्विटी कितने का, डेट तो है वन नाइन थ्री और इक्विटी कितने का, आपको मार्केट वैल्यू वेट लेना है sixty six into seventy five, seventy five lakh shares है और सिक्सटी सिक्स मार्केट प्राइस।
तो फिर हमने वही किया, 4950 का हमारे पास है इक्विटी और डेट है 1934 का, दोनों मिलाकर ये है। तो इससे हमने डब्ल्यू ए सी सी निकाला, वो निकाला 13.53। ठीक है, ओके। अब यार यहाँ और कुछ काम की बात है कि यहाँ से क्वेश्चन पढ़ा, यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं थी। जब यहाँ पढ़ा तो लिखा the capital expenditure is expected to be equally offset by depreciation in future. सबसे मुश्किल ये बात लिखी, the debt is expected to decline by 30% in 2004। 2014 में डेट 30% से डिक्लाइन हो जाएगा। डिक्लाइन कैसे होगा? सर डेट का वैल्यू कम हो जाएगा या फिर डेट का पेमेंट हो जाएगा। आगे और समझाया, estimate the value of company, सबसे पहले वैल्यू ऑफ कंपनी निकालना है, उसके अलावा मार्केट प्राइस निकालना है। ठीक है सर, निकाल लेंगे। और CEO based on the foregoing data assume that cost of equity 16%, फिर लिखा 30% ऑफ the debt repayment हो जाएगा 2014। उसने कहा डेट का वैल्यू कम कैसे होगा, बोले डेट को हम रीपे कर देंगे। हम तैयार हैं, हम किस लिए तैयार हैं, हम एफ सी एफ एफ नहीं। तो चलो सबसे पहले E B I T 1 minus tax किया तो 156.8 आ गया बेस ईयर का। चेक करूं क्या, ई बी आई टी है और 1 माइनस टैक्स कर दूंगा, टैक्स का रेट है 30%। सीधा नोपेट से स्टार्ट कर रहा हूँ, 245 माइनस 36%, 156.80, 150। और शुरू में 2014 तक ग्रोथ रेट कितना है, 8%, तो 1.08 टू 156, ठीक है, ठीक है, 197, 213 और 230। सर 2015 में तो 6% का ग्रोथ है ना, ज़रूरत नहीं है। तो क्यों ज़रूरत, अभी तक तो ज़रूरत थी बेटे। यहाँ हम क्या निकालते थे, हम एफ सी एफ एफ निकालते थे, उसके बाद वाला वो उन्होंने दिया। उन्होंने कहा आप मत निकालो भाई, हम आपको दे रहा है कि यार 2014 के बाद जो एफ सी एफ एफ रहेगा वो 240 रहेगा, बस उसी को आप बेस ले लें। चेंज इन वर्किंग कैपिटल, ये इंपॉर्टेंट है, इसके लिए मैंने वर्किंग नोट बनाया हो। अब रेवेन्यू की ज़रूरत नहीं है, हमें वर्किंग कैपिटल मालूम है 44, कितने परसेंट से ग्रो होगा, 8% से। चेक करें, 1.08, यस सर, तो वो 8% से ग्रो, इसके इसके बीच का डिफरेंस निकालते गए। ठीक है सर, अब करेगा तो ये change in working capital minus किया। एक चीज है रीपेमेंट ऑफ डेट भी माइनस हो रहा, रीपेमेंट ऑफ डेट 1934 का 30% कौन सी ईयर में पेमेंट हो रहा है, 2014 में ऐसा लिखा हुआ है।
तो ये एफ सी एफ एफ आ गया और इसको हमने 13.53% से डिस्काउंटिंग किया तो ये आ गया 354.99 लैक्स इसका प्रेजेंट वैल्यू। अब वो जो एफ सी एफ एफ बाद वाला था, चौ-, चार साल के बाद वाला 354.99, यहाँ तक कोई दिक्कत है क्या? यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं। अब आगे समझना सर, 2014 के बाद एफ सी एफ एफ कितना होगा? 240.336। और सर 2014 के बाद तो डेट तो कम हो गया। मेरी बात समझ रहा हूँ, इस क्वेश्चन में क्या गड़बड़ है ये मैं आपको क्लास के साथ डिस्कस कर चुका हूँ, यहाँ मैं आपको कंफ्यूज नहीं करना चाहता। जैसे आई सी ए आई ने किया है वैसे मैं कर रहा हूँ। It means यहाँ छियासठ दो हज़ार चौदह के बाद शेयर का प्राइस यही है हम मान के चल रहे हैं, जो कि गलत है, छियासठ रुपए ही मान के चल रहा हूँ। और 2014 के बाद डेट तो इतना हो जाएगा, और उस हिसाब से मैंने डब्ल्यू एस सी सी निकाल लिया और डब्ल्यू एस सी सी को यहाँ यूज किया तो ये आ गया मेरा, अ, टर्मिनल वैल्यू, कौन सी ईयर का? फिफ्थ ईयर। और उसको फिफ्थ ईयर के फैक्टर से मल्टीप्लाई किया तो ये आ गया वैल्यू ऑफ फर्म, ठीक है। और वैल्यू ऑफ फर्म में से वैल्यू ऑफ डेट माइनस किया, और वैल्यू ऑफ डेट सर कुछ बच्चों को कहना सर पूरा माइनस होना चाहिए ना आज, बेटे जो दिया है वैसे ही करो। 1925.620, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ये वैल्यू ऑफ फर्म है। और इसमें से मैंने 1934 का क्योंकि 70% माइनस, क्योंकि 30% तो हमने 2014 में माइनस कर चुका है, तो ये आ गया value of equity. Sir value of equity निकाल क्यों रहा है? क्योंकि उसने आपसे मार्केट प्राइस भी पूछा, तो यह क्या आ गया value of equity divided by number of shares किया तो ये आ गया शेयर का प्राइस। ये होना चाहिए, जबकि है कितना 66, तो ये ओवर प्राइस्ड है। क्वेश्चन बहुत अच्छा है और मुझे पता नहीं कि एग्जाम में आ सकता है कि नहीं, पर प्लीज क्वेश्चन देख कर चले जाना। Okay sir, question number 34, actually ये वैल्यू ऑफ इक्विटी का क्वेश्चन होना चाहिए था, बिल्कुल सिंपल वे में करवाए, बिल्कुल सिंपल वे। प्लीज इस क्वेश्चन को भी देखना है, ये अच्छा क्वेश्चन। इसमें निकालना क्या है सर? निकालना वैल्यू ऑफ शेयर। और वैल्यू ऑफ शेयर कैसे निकालते हैं सर? वैल्यू ऑफ इक्विटी निकाल लेते हैं और डिवाइडेड बाय पहले वैल्यू ऑफ फर्म निकालते हैं। एक अप्रोच ये होता है, एफ सी एफ एफ से वैल्यू ऑफ फर्म निकालेंगे, उसमें से वैल्यू ऑफ डेट माइनस करेंगे तो वैल्यू ऑफ इक्विटी, अभी किया था, वैल्यू ऑफ इक्विटी आएगा, वैल्यू ऑफ इक्विटी में divided by number of shares करेंगे तो प्राइस आ जाएगा। दूसरा और एक तरीका है यार, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स लिखा है, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स। मेरा सिंपल सा क्वेश्चन है, क्या इंटरेस्ट माइनस हो चुका है? यस। डेट का प्रो-, डेट का इंटरेस्ट ऑलरेडी माइनस हो, इक्विटी शेयर कैपिटल है 1300 करोड़ और शेयर का वैल्यू है 40 रुपए। तो मैंने नंबर ऑफ शेयर्स निकाला और ईपीएस निकाल लिया 290 डिवाइडेड बाय 32, तो सर ईपीएस आ गया 8.923। यहाँ तक कोई दिक्कत है कि यहाँ तक कोई दिक्कत? सर ईपीएस। अब क्या इसमें से इंटरेस्ट माइनस हो चुका है? यस सर हो चुका है, डेट वाले का माइनस हो चुका है। बस अब इसमें से और माइनस कर देंगे हम कैपिटल एक्सपेंडिचर और working capital. Capital expenditure net of depreciation और वर्किंग कैपिटल, लेकिन याद रखना सिर्फ इक्विटी पोर्शन माइनस करना पड़ेगा, ये समझाया था। तो यार इसको मैंने बोला नेट कैपिटल एक्सपेंडिचर, ध्यान से पर शेयर दिया ना इसलिए मैंने पर शेयर निकाला हूं, ठीक है। तो ये पर शेयर आया, अब इसमें से क्या माइनस करना, कैपिटल एक्सपेंडिचर। चेक करो कैपिटल एक्सपेंडिचर पर शेयर दिया और डेप्रिसिएशन पर दे सर, इनको मैंने नेट कर दिया और सिर्फ इक्विटी पोर्शन। तो चेक करो डेट रेशियो कितना है सर, डेट रेशियो है 27%, तो इक्विटी का पोर्शन कितना होगा सर, जितना पैसा लग रहा है उसमें 27% डेट से अरेंज होगा, तो बचा हुआ इक्विटी से, तो इन्हीं की अर्निंग में से कम कर देते हैं ना। ऐसी वर्किंग कैपिटल में भी इसका पोर्शन सिर्फ इक्विटी पोर्शन, इसमें से ये सब माइनस किया तो जो बचा वो बचा F C F E per share, free cash flow for equity, basic में समझा रखा है। अब क्या क्या डिवाइडेड बाय के ई माइनस जी कर दो, खत्म। सर के ई के लिए बीटा दिया है, आर एफ दिया, आर एम दिया है, तो वही मैंने यूज किया। ठीक है सर, ये 8.86 आ गया। तो F C F F, F C F E one, one point zero eight से this divided by this, this is P zero. ये क्वेश्चन भी आपको देखना पड़ेगा, यूनिक क्वेश्चन। सेम क्वेश्चन ये है, इसको कट कर सकते हो आप। क्वेश्चन नंबर 12, क्वेश्चन नंबर 12 जो है ना वो इस बेसिस पर है कि हमको जो डब्ल्यू ए सी सी लेना होता है वो लेना होता है कौन सी अप्रोच से, मार्केट वैल्यू। पर क्वेश्चन नंबर 12 ये बता रहा है कि गलती से हमने जब वैल्यू ऑफ फर्म निकाला तो वो बुक वैल्यू वेट से निकाल लिया, फिर बता रहा है कि एक्चुअल में मार्केट वैल्यू वेट कुछ और होना चाहिए, उसके हिसाब से करेक्ट वैल्यू ऑफ फर्म निकाल। पढ़ते question. The valuation of Hansel Limited has been done, valuation हो चुका है और एक्सपेक्टेड फ्री कैश फ्लो के हिसाब से 54 lakhs for the following year and expected growth rate है 9%, उसके हिसाब से हमने वैल्यू निकाला 1800 लाख।
1800 लाख निकल चुका है वैल्यू और F C F F one है 54। सर कैसे पता लगा? एक्सपेक्टेड शब्द लिखा, और ग्रोथ रेट है 9%, उसके हिसाब से हमने केओ निकाला। सर केओ क्यों निकाल रहे हैं उसकी वजह मैं बताऊँ। जो 1800 लाख रुपए निकला है वैल्यू, आपने गलती कर दिया था वैल्यूएशन में, आपने कौन सा वैल्यू ले लिया था? बुक वैल्यू ले लिया, किसका? डेट और इक्विटी, जबकि एक्चुअल कौन सा वैल्यू लेना होता है? Market value. Book value weights जो है वो हमको एक्चुअल में पता नहीं है, ठीक है। कॉस्ट ऑफ इक्विटी पता है 20% और केडी मालूम है 10%, 20 मालूम है, 10 मालूम है, और केओ कौन सा यूज किया ये तो हमने निकाल लिया इसके हेल्प से 12%। हमको ने केओ निकाल लिया, हमको केई मालूम है, हमको केडी मालूम है, तो बुक वैल्यू वेट तो निकाल ही सकता है। और बुक वैल्यू वेट हमने निकाला ऐसे, ये तो आता है आपको, तो बुक वैल्यू वेट आ गया 20% किसका आ गया? ए का, ए का मतलब इक्विटी का होगा, और ये किसका निकला, ये कौन सा वैल्यू निकला? Book value. अब वो क्या कह रहे हैं, बोले जो बुक वैल्यू वेट है ना, the value of equity is thrice its book value. जो आपने बुक वैल्यू वेट निकाला ना 0.2, इससे 3 गुना ज्यादा है बोल रहा है, कौन सा? इक्विटी का वेट। और डेट का वेट कितना है? बोले nine tenth of its book value. ये टी वाई के 6 है, मतलब आपकी बुक का क्वेश्चन है भाई, जैसे बस ये किया 0.2 से 3 गुना ज्यादा मतलब 0.6, और 0.8 से नाइन टेंथ मतलब 0.72, इन दोनों को ऐड कर दिया। अब इसके हिसाब से मैं वेट निकाल लेता हूँ। इन्होंने वेट निकाल, वेट निकाल के भी कर सकते हो, सीधा भी कर सकते हो। तो 20 into point six, ten into point seven two divided by one point three two, तो ये आ गया सर, ये आ गया डब्ल्यू ए सी सी, इसके हिसाब से मार्केट वैल्यू, और उसको मैंने यहाँ किया तो ये आ गया करेक्ट वैल्यू ऑफ फर्म। अच्छा क्वेश्चन है भाई, देखना पड़ेगा। अच्छा सर, ऐसे ही क्वेश्चन नंबर 13 है, कट कर सकते हो इसको। क्वेश्चन नंबर 14 भी ऐसा एक क्वेश्चन करना पड़ेगा जो मैंने आपको करवाया हूँ, प्लीज बना लेना। क्वेश्चन नंबर 25, क्या ये हमारे एग्जाम में आया है? आया है एग्जाम में, बट क्या ये, अ, ए एफ एम मॉड्यूल में है? नहीं है। इस क्वेश्चन में खास बात क्या है? इस क्वेश्चन में खास बात ये है उसने वैल्यू ऑफ बिजनेस पूछा है और अलग-अलग अप्रोच से, ठीक है।
T limited recently made a profit 50 crore, PAT, PAT शब्द लिखा, पैड आउट 40 करोड़, क्या पैड किया है? डिविडेंड। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स कितना? 50 करोड़, डिविडेंड पैड कितना किया है? 40 करोड़। प्राइस अर्निंग रेशियो दे रखा है 9, इंडस्ट्री का प्राइस अर्निंग रेशियो है, ठीक है। As per balance sheet of T limited, share holder fund है 225 करोड़, नंबर ऑफ शेयर्स है 10 करोड़। इनकेस कंपनी अगर बंद होती है तो जो बिल्डिंग बेची जाएगी वो 100 करोड़ ज़्यादा में बेची जाएगी और जो स्टॉक है वो 25 करोड़ कम में होगा, ठीक है। एक बार हम इंफॉर्मेशन पढ़ रहे हैं, मतलब सर अगर देखा जाए तो 225 करोड़ में 100 करोड़ ऐड कर देंगे, माइनस 25 करोड़ कर देंगे। और दूसरे भी डेटा दे रखा, हो सकता काम आएगा। प्रोजेक्टेड डिविडेंड ग्रोथ दिया 4%, रिस्क फ्री है 6, मार्केट रेट ऑफ रिटर्न है 11, डिविडेंड यील्ड है 6% और बीटा दिया 1.2। You are required to calculate the value of T limited using price earning model. पहली बात, प्राइस अर्निंग मॉडल में हम लोगों को sir earning into price earning ratio, हाँ ठीक है, पर अर्निंग या पैट कौन सा वाला लेना है? पास्ट का एक्सपेक्टेड प्रॉफिट आफ्टर टैक्स नहीं लेना है, जो है वो लेना है, और वो कितना है? 50 करोड़। तो 50 करोड़ से मल्टीप्लाई कर दोगे तो ये आ गया 450 करोड़। This is value of business. दूसरा डिविडेंड यील्ड, डिविडेंड यील्ड में भी एक्सपेक्टेड डिविडेंड नहीं लेना होता प्लीज, वो डिविडेंड ग्रोथ मॉडल होता तो एक्सपेक्टेड डिविडेंड लेना होता। तो सर डिविडेंड 40 डिवाइडेड बाय 6% कर दिया तो ये डिविडेंड ग्रोथ है, तो फिर आपको क्या लेना पड़ेगा? एक्सपेक्टेड। तो आपको क्या लेना पड़ेगा? 40, और क्या करना पड़ेगा? 1.04 और के ई माइनस जी कर दोगे। के ई निकालने का फॉर्मूला ये है 225, नहीं कहाँ है डिविडेंड ग्रोथ 520 करोड़ का valuation. Sir book value, book value कुछ नहीं है, बुक वैल्यू मतलब वही जो बुक वैल्यू दिया हुआ है, कितना दिया है? 225 करोड़, 225 करोड़ ले लेना। और दूसरा नेट रियलाइजेबल वैल्यू, तो यार प्लस माइनस करना पड़ेगा 300 करोड़। बात समझना, एक एक चीज इंपॉर्टेंट है इसमें। प्राइस अर्निंग रेशियो में अभी का प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है, आपको एक्सपेक्टेड देखना ही नहीं है। डिविडेंड यील्ड में भी अभी का डिविडेंड देखना है, डिविडेंड ग्रोथ में एक्सपेक्टेड डिविडेंड देखना है। ओके, बुक वैल्यू कुछ है नहीं है, नेट रियलाइजेबल वैल्यू मतलब आज अगर बेचे तो बिल्डिंग 100 करोड़ ज्यादा में बिकेगा, स्टॉक 25 करोड़ कम में बिकेगा। तो मैं होमवर्क दे दिया। और सेम क्वेश्चन ये है, क्वेश्चन नंबर 22 कट कर दीजिए।
ठीक है सर, अब आगे चल रहे हैं, आगे और अच्छे अच्छे क्वेश्चन। चलो जी आगे चलते हैं, थोड़ा अच्छे क्वेश्चन करते हैं सर। Question number twenty three board notes में नहीं था, आ, ये स्क्रीनशॉट है तो आपको थोड़ा सा मैनेज। ओके, अल्कार मॉडल बोला जाता है, हालाँकि नाम में कुछ नहीं रखा है। क्वेश्चन अच्छा है और यूनिक क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एक बार रीड करेंगे, बात समझिए। सर हमारे बुक मॉड्यूल का क्वेश्चन है कि एस टी वाई के थ्री। देखा, A B C company is considering a new sales strategy, new sales strategy adopt करना चाहते हैं और वो कितने साल तक रहेगा? बोले चार साल तक वैलिड रहेगा। इसका मतलब क्या कहना चाहता है? इसका मतलब वो ये कहना चाहता है कि भाई हमारे पास कुछ स्ट्रेटजी है, अगर उस स्ट्रेटजी को एडॉप्ट कर दिया जाए तो चार साल तक मार्केट में बूम हो जाएगा, मजा आ जाएगा, ग्रो स्पीड से होगा, हाई ग्रोथ। और उसके बाद एक ना एक समय के बाद कहीं ना कहीं तो स्टेबल हो जाएगा, तो उसके बाद स्टेबल हो जाएगा, ऐसा कुछ कहना का चाहता क्वेश्चन। तो बोले हमारे पास कोई स्ट्रेटजी है, सेल्स स्ट्रेटजी, अगर हम उसको एडॉप्ट करते हैं तो चार साल तक ये स्ट्रेटजी वैलिड रहेगा, ठीक है। और हमें ये पता करना है कि इस स्ट्रेटजी की वजह से हमें कितना फायदा हो सकता है, हमें निकालना है value of new sales. अभी जो ईयर खत्म हुआ है उसकी इंफॉर्मेशन है, सेल्स है, जीपी मार्जिन है, ग्रॉस प्रॉफिट है, एडमिनिस्ट्रेशन सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन है, एक्सपेंसेस है, पीबीटी है और यही ईबीआईटी होगा, ठीक है, क्योंकि इंटरेस्ट तो माइनस होता नहीं है, वैसे भी ये ईबीआईटी एक्चुअल, डेट है नहीं, टैक्स है, ठीक है, तो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है, एक्चुअल में यही तो नो पेट, फिक्स एसेट्स है, करंट एसेट्स है, इसके अलावा इक्विटी भी है, मतलब डेट नहीं है, फिक्स एसेट है, करंट एसेट है और इक्विटी है, डेट नहीं है। तो अगर डेट नहीं है तो जो पेट नहीं है ये ईबीआईटी है और ये नो पेट, ठीक है। If it adopt the new strategy, अगर हम न्यू स्ट्रेटजी एडॉप्ट करते तो सेल्स बढ़ जाएगा twenty percent per year for three years. Sales बढ़ेगा बीस परसेंट के हिसाब से आने वाले तीन साल तक और चौथे साल से स्टैब्लिश हो जाए, ठीक है, वो तो हमको पता था। बोल रहे GP margin, asset turnover ratio, मतलब सर टोटल एसेट।
कैपिटल स्ट्रक्चर मतलब डेट नहीं आएगा पिक्चर में, और इनकम टैक्स रेट अनचेंज रहेगा। मतलब क्या बोल रहा है, टोटल एसेट भी उसी रेशियो में बढ़ेगा। GP margin asset turnover ratio बोला है ना, मतलब जिस रेशियो में टर्नओवर बढ़ेगा उसी रेशियो में एसेट बढ़ेगा, ये बोलना चाहता है। पर बच्चे बहुत ज्यादा इंटेलिजेंट बोलते हैं, नहीं सर एसेट टर्नओवर रेशियो का फॉर्मूला लगाएँगे फिर टर्नओवर लिखेंगे, उसके हिसाब टाइम पास मत करना भैया। कैपिटल स्ट्रक्चर में इक्विटी रहेगा, जब एसेट बढ़ेगा तो इक्विटी भी बढ़ेगा, और इनकम टैक्स रेट जो है वो अनचेंज रहेगा। डेप्रिसिएशन रहेगा ten percent of net fix asset, ये इंपॉर्टेंट है। At the beginning of the year, require rate of return है पंद्रह परसेंट। आपको बताना है value of strategy, incremental value due to adoption of the strategy. Okay, तो पहला काम क्या करना है? सबसे पहला काम है, अगर हम स्ट्रेटजी एडॉप्ट नहीं करते हैं तो sir F C F F divided by W S C C कर देंगे, क्योंकि हमारा ये मानना है कि जितना हमारा डेप्रिसिएशन लगता है, अगर कुछ ना बोला जाए तो जितना डेप्रिशिएटेबल होता है एसेट उतने का ही हम कैपिटल एक्सपेंडिचर कर देते हैं। It mean सुनना मैं क्या कहना चाहता हूँ, मतलब सर अगर क्वेश्चन में कुछ ना बोला है तो जितना डेप्रिसिएशन लगता है उतने ही हम न्यू मशीनरी खरीद लेते हैं, तो ये दोनों एक बराबर आता है, तो नोपेट ही एफ सी एफ एफ हो जाता है। अगर कोई ग्रो ही नहीं हो रहा है तो उस कंडीशन में वैल्यू ऑफ फर्म या वैल्यू ऑफ बिजनेस निकल जाएगा pre strategy value of business, दिख रहा होगा आपको। और मैंने पैट डिवाइडेड बाय के ओ किया तो आंसर आ गया नाइन थ्री थ्री थ्री। पर बहुत सारे बच्चों का डाउट था सर आप पैट डिवाइडेड बाय के ओ कैसे कर सकते हैं, तो मैं फिर से बोल रहा हूँ, मैं कर ही रहा हूँ F C F F divided by K O. इसको पैट डिवाइडेड बाय के ओ लग रहा वो अलग मैटर है। दूसरा post strategy value of business, सबसे पहले हमको वैल्यू ऑफ बिजनेस निकालना पड़ेगा, कितने साल तक वैलिड है, चार साल तक। तो उसमें सबसे पहले क्या क्या चीज में चेंज नहीं होगा बोला है सर, उसने बोला एसेट में चेंज नहीं होगा, मतलब एसेट भी टर्नओवर के रेशियो में बढ़ेगा, ठीक है। एसेट का मतलब टोटल एसेट, फिक्स एसेट भी करंट एसेट, और कैपिटल स्ट्रक्चर में भी चेंज नहीं होगा तो इक्विटी भी आपको उसी रेशियो में बढ़ाना पड़ेगा, ठीक, ओके, मतलब डेट पिक्चर में नहीं आएगा। इनकम टैक्स रेट की बात तो पहले वो लिख ले। अब चेंज है सर, इसका क्या यूज है, इसका यूज क्या है वो बाद में समझेंगे। फिक्स एसेट अभी कितने का आठ हजार, कितने परसेंट से बढ़ाना है ट्वेंटी परसेंट से, आठ हजार plus twenty percent plus twenty percent plus twenty percent plus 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 twenty percent. उसके बाद कोई ग्रो नहीं है, उसके बाद स्टेब्लिश है, ओके, तो यही हो जाएगा।
उसके बाद करंट एसेट यही रहेगा, चार हज़ार था, फिर twenty percent twenty percent twenty percent, फिर स्टेब्लिश। और अगर आपका इक्विटी भी जितना यहाँ टोटल एसेट रहेगा उतना इक्विटी रहेगा, बात खत्म। ये दिखा दिया क्योंकि उसने बोला चेंज नहीं हो। अब सबसे मुख्य काम है कि हम एफ सी एफ एफ निकाले और स्टार्ट कहाँ से कर सकते, स्टार्ट हम कहीं से भी कर सकते, स्टार्ट वैसे हमको ए बी I T से, पर सीधा नौपेट से स्टार्ट किया, ठीक है चलेगा। यह है नौपेट चौदह सौ, और कितने परसेंट से बढ़ाना है, ट्वेंटी परसेंट, तो चौदह वन पॉइंट टू जीरो इंटू चौदह सौ एक दो तीन, टू फोर वन नाइन और यहाँ टू फोर वन नाइन। अब इसमें प्लस क्या करेंगे, डेप्रिसिएशन। अब इंपॉर्टेंट है डेप्रिसिएशन निकाला कैसे, मोस्ट इंपॉर्टेंट लिखा है डेप्रिसिएशन जो इस साल लगेगा ना वो इस पर लगेगा, जो इस साल लगेगा वो इस पे लगेगा, इस साल लगेगा वो इस पे लगेगा, और जो इस साल लगेगा वो इस पे लगेगा, टेन परसेंट। मतलब सर यहाँ का डेप्रिसिएशन कितना जाएगा, आठ सौ, यहाँ का डेप्रिसिएशन नाइन सिक्स जीरो, यहाँ का डेप्रिसिएशन वन वन फाइव टू और यहाँ का डेप्रिसिएशन वन। अब फिक्स एसेट, सर ये क्वेश्चन यूनिक है ना, हाँ यहाँ डेप्रिसिएशन अलग तरीके से निकाला गया, यहाँ फिक्स एसेट भी अलग तरीके से। देखो फिक्स एसेट क्या बोल रहा है, ध्यान से समझना। ये था आठ हजार, उसमें से आठ सौ का फिक्स डेप्रिसिएशन लग गया, तो फिक्स एसेट कितने का बचना चाहिए था, सात हजार दो सौ, जबकि ये नौ हजार छह सौ। कहाँ से आया नौ हजार छह सौ? सर खरीदा होगा, यस, कितने का खरीदा होगा, नौ हजार छह सौ माइनस सात हजार दो सौ, सर चौबीस सौ का फिक्स एसेट्स खरीदा होगा। मैं फिर से बोलूं, ये समझ में आ गया। आठ हजार था, आठ सौ डेप्रिसिएशन लग गया तो बचा कितना, सात हजार दो सौ बचना चाहिए था, बचा नौ हजार छह सौ, इधर से बढ़ा सर खरीदा है चौबीस सौ का खरीदा, ठीक ऐसे और करें, यस सर। सर नौ सौ साठ का डेप्रिसिएशन लग गया, मतलब बचना चाहिए था नौ हजार छह सौ माइनस नौ सौ साठ, आठ हजार छह सौ चालीस बचना चाहिए था, पर बचा ग्यारह हजार पाँच सौ बीस है सर, दो हजार आठ सौ अस्सी का डेप्रिसिएशन। इस तरह से ये डेप्रिसिएशन आप आप फिक्स एसेट अकाउंट बना लेना। और sir current assets, current asset में तो कोई जरूरत नहीं है, चार हजार से चार हजार आठ सौ, आठ सौ, नौ सौ साठ, ग्यारह सौ बावन, जैसे working capital, change in working capital निकालते ना बस। तो ये एफ सी एफ एफ आ गया, और ये तो परपेचुअल है, तो F C terminal value three निकाला मैंने।
डिवाइडेड बाय पंद्रह परसेंट कर दिया, F C F F four divided by पंद्रह परसेंट तो one six one two eight, और one six one two eight को डिस्काउंटिंग कर दिया। ये सर पहला साल, ये दूसरा साल, ये तीसरा साल, और चौथे साल से तो परपेचुअल है ही है, तो ये प्रेजेंट वैल्यू आ गया। डिफरेंस क्या आ गया सर? डिफरेंस आ गया वैल्यू ऑफ स्ट्रेटजी। ठीक है, ओके, चलो जी हो जाएगा कोई। और वैल्यू ऑफ स्ट्रेटजी नेगेटिव है तो हमें नहीं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर नहीं भी करोगे तो चल जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन अच्छा क्वेश्चन है और ये है टी वाई के टू। एक बार इस क्वेश्चन को भी पढ़ लेते हैं, क्वेश्चन अच्छा है जी। ओके सर, देखा Eagle Limited reported a profit of seventy seven lakh, सत्तर लाख का प्रॉफिट है आफ्टर टैक्स, मतलब सर ये प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है सतहत्तर लाख। और बाद में पता लगा कि ये जो प्रॉफिट आया है इसमें एक इनकम जुड़ी हुई है एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आइटम, माइनस करना पड़ेगा क्योंकि हम फ्यूचर का प्रॉफिट निकाल रहे हैं और फ्यूचर में जो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी इनकम है वो फ्यूचर में थोड़ी होने की संभावना है, इसलिए माइनस करना पड़ेगा। और कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लॉस है तो उसको वापस क्या करना पड़ेगा, प्लस करना पड़ेगा आपको करेक्ट प्रॉफिट। और बोला भी है कि जो एग्जिस्टिंग ऑपरेशन है वो एज it is ही जाएगा except for extra ordinary item. इसके अलावा हम न्यू प्रोडक्ट लॉन्च कर रहे हैं और न्यू प्रोजेक्ट प्रोडक्ट लॉन्च करेंगे तो सेल्स वगैरह ये सब दिया हुआ, तो सेल्स में से ये सब खर्चे माइनस करोगे तो अट्ठाईस लाख का प्रॉफिट बिफोर टैक्स दिया। वैल्यू ऑफ बिजनेस निकालना, अगर कैपिटलाइजेशन रेट कितना दिया है फोर्टीन परसेंट। सबसे पहला काम क्या करना पड़ेगा, इस वाले प्रॉफिट को ठीक करना पड़ेगा। तो पहले पीबीटी कर लेंगे, पहले प्रॉफिट बिफोर टैक्स कर दिया, उसमें एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी इनकम माइनस कर दिया और एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लॉस को प्लस कर दिया, तो प्रॉफिट बिफोर टैक्स आया एग्जिस्टिंग बिजनेस से एक सौ बारह लाख और न्यू प्रोडक्ट से अट्ठाईस लाख, दोनों को ऐड कर लिया, उसमें से टैक्स, तो ये आ गया फ्यूचर मेंटेनेबल प्रॉफिट बोलते, और उसको मैंने कैपिटलाइजेशन रेट फोर्टीन परसेंट से डिस्काउंटिंग किया तो वैल्यू ऑफ बिजनेस आ गया सात सौ लाख। ठीक है, इसके अलावा एमपीएस मांगा, अगर शेयर कैपिटल में आपके पास एक लाख इंटू सौ, सौ लाख का थर्टीन परसेंट डिविडेंड देना है आपको, पचास लाख इक्विटी और टेन टाइम्स प्राइस अर्निंग रेशियो, तो भैया सबसे पहले काम क्या करेंगे, जो आया था प्रॉफिट, प्रॉफिट कितना आया था नाइन्टी एट लैक्स, नाइन्टी एट लैक्स में सबसे पहले प्रेफरेंस डिविडेंड माइनस करेंगे, जो अर्निंग आएगा नंबर ऑफ शेयर्स, तो ईपीएस आ गया, प्राइस अर्निंग रेशियो से मल्टीप्लाई किया तो सिंपल है एमपीएस आ गया, सिंपल था, कुछ था नहीं इसमें। ओके, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी रिपीट है, करने की ज़रूरत ही नहीं। चार क्वेश्चन सर, ट्वेंटी वन भी रिपीट क्वेश्चन है, तो भी करने की नहीं। ओके, तो मैंने एक और बात किया था, बिजनेस वैल्यूएशन का और एक तरीका है कंपैरेटिव वैल्यूएशन। कंपैरेटिव वैल्यूएशन मतलब बिल्कुल सिंपल है यार, सा-, साइड वाले से अपना कंपैरिजन करो और देखिए कि उनका क्या सेल्स होता है और हमारा क्या सेल्स होता है, और उनके सेल्स की अपेक्षा उनकी कंपनी की मार्केट वैल्यू कितनी है, तो उसी के हिसाब से हमारे भी सेल्स के हिसाब से हमारी मार्केट वैल्यू क्या होगी। कंपैरिजन, उनका एसेट कितना है, उनके एसेट्स के हिसाब से मार्केट में उनकी वैल्यू इतनी है, तो हमारे पास जो एसेट है हमारे पास कम है, तो हमारी वैल्यू भी कम ही होनी चाहिए। मतलब हम अलग-अलग चीज़ों के बेस पे कंपैरिजन करेंगे। एग्जाम्पल के लिए मुझे सीमेंट इंडस्ट्री का जो कि है ए लिमिटेड, उसका वैल्यू निकालना है, ओके, और मैं देखना चाहता हूँ एसेट के बेसिस पे और सेल्स के बेसिस पे। तो मुझे दो टाइप की सीमेंट इंडस्ट्री, सीमेंट कंपनी दिखाई दी, एक बी लिमिटेड और सी लिमिटेड, और इनकी मार्केट वैल्यू भी मुझे पता है, इसकी है पाँच सौ लाख, इसकी है छः सौ। अब मैंने देखा यार उसमें एसेट कितना है, बोले तीन सौ लाख का एसेट। तो मैंने कहा यार एसेट है तीन सौ लाख और मार्केट वैल्यू है पाँच सौ लाख, तो कितने गुना ज़्यादा, बोले one point six six seven time. जितना एसेट्स है ना भाई उससे ज़्यादा मार्केट वैल्यू। हमने कहा इसका भी देखते हैं, इसका भी देखा, जितना एसेट है उससे ज़्यादा मार्केट वैल्यू है। मैंने कहा यार इसका मतलब जितना एसेट्स होता है उससे मार्केट वैल्यू ज़्यादा ही होता है, पर इससे मल्टीप्लाई करूँ, अब मेरे पास एसेट्स है तो मल्टीप्लाई इससे करूँ कि इससे करूँ, तो मैंने एवरेज कर दिया और एवरेज इन दोनों का एवरेज करके आ गया वन पॉइंट सेवन सेवन। मैंने कहा यार मेरे पास जो एसेट्स है उससे मेरी कंपनी की मार्केट वैल्यू इंटू वन पॉइंट सेवन सेवन, मतलब ये होनी चाहिए seven ninety six point nine five. मैंने एक फैक्टर लिया, कौन सा कंपैरिजन करने के लिए, एसेट्स। ऐसी और कौन सा कंपैरिजन ले लिया, सेल्स। मैंने कहा यार सेल्स की अपेक्षा जितने का सेल्स होता मार्केट वैल्यू कितना है, बोले पॉइंट फोर वन सेवन, और यहाँ कितना है, बोले पॉइंट फोर सिक्स फोर। इन दोनों का एवरेज किया तो मैं जो सेल्स करता हूँ उसके हिसाब से मैंने मार्केट वैल्यू निकाला और मार्केट वैल्यू ठीक है, ऐसी। और फिर क्या किया सर, फिर आपने एवरेज कर दिया होगा। हाँ पक्का एवरेज किया होगा क्योंकि सेल्स के बेसिस पे, एसेट के बेसिस पे है। अगर ऐसा जोड़ते जाऊंगा तो बहुत ज़्यादा, जितने फैक्टर लोगे मैंने सिंपल एवरेज मार दिया। ठीक है, this is comparable valuation. तो एक क्वेश्चन एग्जाम में आया हुआ था, हमारी बुक में देखोगे तो क्वेश्चन नंबर 26, सिंपल है, ज़्यादा टाइम बर्बाद नहीं करूँ। बोले एक्स वाई एक सीमेंट कंपनी है, ठीक है भाई, और आपको ब-, बोला गया है आप फाइनेंशियल कंसल्टेंट है और आपको बोला गया है कि आप एस के लिमिटेड का डेटा उठाइए और ए एस लिमिटेड का, क्योंकि सिमिलर फर्म है, और कंपेरेबल मेथड से X Y X Y limited का वैल्यू निकालिए। पहला market value to book value, मतलब बुक वैल्यू से मार्केट वैल्यू कितना ज़्यादा है, तो ये ले लिया, ये ले लिया, टाइम्स निकाला, तो मैंने कहा यार 450, 450 डिवाइडेड बाय 400, तो सर ये है 1.125 टाइम्स, और 400 डिवाइडेड बाय 300, ये आ गया 1.333 टाइम्स एवरेज कर लिया, प्लस 1.125 डिवाइडेड बाय 2, तो ये जो बुक वैल्यू है इससे हमारे कंपनी का वा-, मार्केट वैल्यू होगा 1.229 टाइम्स। बस ऐसे ही फिर replacement cost to book value, इस तरह से मैंने मार्केट वैल्यू निकाला। तो सर सबसे पहले मैंने रेशियो निकाला और एवरेज कर दिया, और एवरेज जो लिखा उसका एवरेज से यहाँ मल्टीप्लाई कर दिया, ये आ गया, और इन सबको जोड़ के डिवाइडेड बाय 4 कर दिया होगा, तो ये आ गया वैल्यू। ओके, सिंपल तरीका था सर। और एक अप्रोच होता है जिसका नाम होता है चॉप शॉप अप्रोच या ब्रेकअप वैल्यू अप्रोच। सर उसमें क्या होता है, कुछ नहीं होता। उसमें क्या होता है कि जैसे कंपनी रिलायंस का, और रिलायंस कंपनी का मुझे मार्केट वैल्यू निकालना है, तो हम लोग जनरली क्या करते हैं सर, अर्निंग ले लेते हैं, अर्निंग्स उसको मल्टीप्लाई कर देते हैं प्राइस अर्निंग रेशो से, ये एक तरीका है। लेकिन यार आप अर्निंग को क्यों फोकस कर रहे हैं, पहले ये देखो कि रिलायंस कंपनी में कौन-कौन सा डिवीजन है। एक पावर डिवीजन, एक टेलीकॉम सेक्टर और एक एफएमसीजी, ठीक है। और जब आप इसकी पहले आप इंडिविजुअल इनकी मार्केट वैल्यू निकालिए, ठीक है, सेल्स के बेसिस पे निकालिए, जैसे अभी निकाल रहे थे, इसकी मार्केट वैल्यू, इसकी मार्केट वैल्यू, इसकी रेशो दिया रहेगा, कैपिटलाइजेशन रेशो दिया रहेगा, सेल्स इनटू कैपिटलाइजेशन रेट कर दिया। ओके, तो यहाँ कंपनी का वैल्यू आ जाएगा। किसके बेसिस पे निकाला मैंने, सेल्स के बेसिस पे। ऐसे एसेट के बेसिस पे निकाली, इसका भी, इसका भी, इसका भी, और तीनों को ऐड करके यहाँ लिख दीजिए।
इट मीन्स मैं क्या कहना चाहता हूँ, इट मीन्स मैं कहना चाहता हूँ कि आप एक काम कीजिए, आप पहले अलग-अलग डिवीजन का वैल्यू निकालिए। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह है कि यार जैसे पावर हमारा रिलायंस जो है वो टेलीकॉम में इंपॉर्टेंट है, मतलब यहाँ रेशियो ज्यादा इसकी अपेक्षा। आप तीनों डिवीजन में एक जैसा रेशियो यूज नहीं कर सकते, देखना पड़ेगा ना यार। बस इसी मतलब आप ब्रेकअप करके काम कीजिए। तो क्वेश्चन नंबर 36, हाँ, वैसे तो ये मॉडल का होना चाहिए, प्रैक्टिस मैनुअल लिखा हुआ है, पर चलो ठीक है आप देख लेना यार, पर करना ही है, मॉड्यूल का हो चाहे ना हो। तो लिखा हुआ using the chop shop approach, breakup value approach, आपको वैल्यू निकालना है कंपनी की, ठीक है। अभी मार्केट वैल्यू है यूरो फोर मिलियन और आपके पास से होलसेल है, रिटेल है और होलसेल रिटेल एंड जनरल है। होलसेल का सेल्स दे रखा है, सेगमेंट और इनकम, मतलब सेल्स, एसेट और ऑपरेटिंग इनकम। सेल्स, एसेट, तो पहले आप होलसेल का एक साथ निकाल सकते हो, या फिर, या फिर सुनना ध्यान से, ये छोड़ दो, आप एक सेल्स को बेस लीजिए, सेल्स के बेसिस पे होलसेल, रिटेल और जनरल, इसको मल्टीप्लाई कीजिए कैपिटलाइजेशन रेट से और वैल्यू ऑफ कंपनी निकालिए। फिर एसेट्स को बेस लीजिए और फिर इनकम को बेस लीजिए और कैपिटलाइजेशन रेट दिया है होलसेल एसेट। तो सबसे पहले हम क्या करें सर, हम सेल्स को बेस लेकर होलसेल का और रिटेल का और जनरल का हम मार्केट वैल्यू किया। किस बेसिस पे निकाल रहे हैं हम सेल्स, हमने क्या लिखा, होलसेल, रिटेल और जनरल मल्टीप्लाई किया रेशियो से और ये value of business, value of business आया है होलसेल, रिटेल और जनरल तीनों का मिला के। किसको बेसिस ले लिया, सेल्स। ऐसी किसको बेसिस ले लेंगे, एसेट्स, और एसेट्स दिया होगा, बस एसेट्स से मल्टीप्लाई करना और आंसर आ जाएगा। ऐसी ऑपरेटिंग इनकम से मल्टीप्लाई करना तो वैल्यू ऑफ बिजनेस तीन अलग-अलग फैक्टर को लेकर आएगा, तो डिवाइडेड बाय 3 कर देंगे, जैसे अभी किया था वैसे ही कर। आप लोगों ने होमवर्क ले लिया था, ये मेरे पास है नहीं। ओके, क्वेश्चन नंबर 41 देखिए एक बार, 41 भी अच्छा क्वेश्चन है, 41 देखते हैं। Given below is the balance sheet of S Limited as on 31st March 2008। ये एसेट्स दे रखा है, ये लायबिलिटी दे रखा है। You are required to work out the value of company share.
नेट एसेट्स मेथड से सर, नेट एसेट्स मेथड से value of company, value of per share कैसे निकलता है? एनएवी म्यूचुअल फंड में किया, assets minus liability divided by number of shares. और, और प्रॉफिट अर्निंग कैपेसिटी से, मतलब या capitalisation rate, earning capitalisation method बोलते हैं जिसको, ठीक है। और फिर कहाँ पहुँचना आपको, फेयर प्राइस पर पहुँचना। फेयर प्राइस में इन दोनों का एवरेज कर देते। बोले जब आप अर्निंग कैपिटलाइजेशन यूज करोगे तो प्रॉफिट अभी इसका कितना है, चौसठ लाख, इसमें चार लाख है एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी इनकम माइनस हो जाएगा, और एक लाख रुपए है आपका income from investment of surplus fund, और ये सरप्लस फ्यूचर में नहीं होगा, ठीक है, इसको भी माइनस कर देंगे। इसके अलावा एडिशनल एडवर्टीजमेंट एक्सपेंसेस का पाँच लाख माइनस कर देंगे। लैंड एंड बिल्डिंग की हमको मार्केट वैल्यू चाहिए जो कि है नाइन्टी सिक्स लाख, और प्लांट एंड मशीनरी की हंड्रेड लाख, और एडिशनल डेप्रिसिएशन भी लगेगा छः लाख, वो कहाँ लगेगा वो बाद में, यहाँ डेप्रिसिएशन अर्निंग कैपेसिटी मतलब सबसे पहले हम क्या क्या नेट एसेट्स, नेट एसेट में लैंड एंड बिल्डिंग को आपको नई वैल्यू लेना पड़ेगा और प्लांट एंड मशीनरी की न्यू वैल्यू लेना पड़ेगा, बाकी सारी चीज़ें ले लीजिए, उसमें से डेट माइनस कर दीजिए, जो आएगा divided by number of shares कर देना, तो वैल्यू पर शेयर आया किस हिसाब से नेट एसेट। मुझे नहीं लगता कि ये आप इसमें कोई दिक्कत। फिर आगे चले तो अर्निंग कैपिटलाइजेशन में था PBT, extra ordinary income from investment, advance और डेप्रिसिएशन, एडिशनल डेप्रिसिएशन जो था ना उसकी बात, तो जो आया एफएमपी, एफएमपी को डिवाइडेड बाय किया कैपिटलाइजेशन रेट, उसमें से वैल्यू ऑफ डेट माइनस किया तो ये आ गया नाइनटीन पॉइंट फोर जीरो। अब ये मत बोलना कि इसको क्यों डिस्काउंटिंग करते हैं, कैपिटलाइजेशन, अर्निंग कैपिटलाइजेशन मेथड में अर्निंग को डिस्काउंटिंग करते हैं, और इन दोनों का एवरेज किया तो ये आ गया फेयर वैल्यू, सिंपल था। ओके, क्वेश्चन नंबर 26, 27 बिल्कुल बेकार क्वेश्चन है। It means मुझे इंस्टीट्यूट की बहुत सारी गलतियाँ नजर आती है इसमें, पर खैर हमको रटना तो पड़ेगा। देखे 27 लिखा भाई ऐसा है, you are interested in buying some equity stock of R K limited. Company के पास तीन डिवीजन है बोल रहा है, ठीक है, जैसे पहले करते आ रहे थे चॉप्स ऑफ अप्रोच में, बोले डिवीजन ए दस परसेंट कैप्चर करता है मार्केट, इंडस्ट्री सेल्स कितना है पचास करोड़, तो पचास करोड़ का दस परसेंट हम, हम कैप्चर कर लेते।
ठीक है, हमारा डिवीजन है। ऐसे डिवीजन और बी और सी में इंडस्ट्री सेल्स है ट्वेंटी करोड़ और एट पॉइंट फाइव करोड़, और हम कैप्चर करते हैं थर्टी परसेंट और टू परसेंट, ठीक है। तो हमको हमारे डिवीजन का सेल्स तो निकल ही जाएगा, और नेट प्रॉफिट मार्जिन भी दिया हुआ है तीन, पढ़ोगे तो मिल जाएगा। अगर नेट प्रॉफिट मार्जिन भी दिया हुआ है तो मल्टीप्लाई कर दोगे तो जो आएगा वो क्या आएगा, वो ईपीएस आ जाएगा। और क्या शब्द लिखा है सर? शब्द लिखा है फॉरकास्टेड। इसका मतलब ये जो अर्निंग्स आएगा, नेट प्रॉफिट आएगा, वो एक्सपेक्टेड होगा कि करंट होगा? सर एक्सपेक्टेड ही होगा। तो सबसे पहले हम लोगों ने ईपीएस निकाला। सर ईपीएस निकाला क्यों? उसकी वजह, उसकी वजह में आरके लिमिटेड में नंबर ऑफ शेयर्स है तीन लाख और शेयर का प्राइस अभी चल रहा है दो सौ पचास। ओके, कंपनी ने पेड नहीं किया है डिविडेंड दस साल से, बहुत अच्छी बात है। However, from the market sources you come to know that RK Limited will start, RK Limited dividend देना स्टार्ट करने वाला है तीसरे साल से। और कितना परसेंट डिविडेंड देंगे? बोले अर्निंग का हम थर्टी परसेंट डिविडेंड दे देंगे। ठीक है भाई। और ये उम्मीद है कि आप पाँच साल तक होल्ड करोगे स्टॉक। ठीक है। By analyzing the past financial statement, you are determined the required rate of return अठारह परसेंट लेना है आपको, और प्राइस अर्निंग रेशियो टेन टाइम्स लेना है नेक्स्ट ईयर का, and ending P ratio twenty times आपको लेना है at the end of fifth year. पहले नंबर पे क्या मांगा है? क्या हमें, हमें ये उम्मीद है कि हम एक साल तक ही होल्ड करेंगे, एक साल तक ही होल्ड करेंगे तो क्या हमें शेयर खरीद लेना चाहिए? भाई एक साल तक ही होल्ड करेंगे तो एक साल बाद का प्राइस अर्निंग रेशियो दिया हुआ है टेन। अगर एक साल बाद का प्राइस अर्निंग रेशियो दिया हुआ है तो मुझे ऐसा लगा कि ईपीएस निकाल लेते एक बार, और ईपीएस मैंने निकाल लिया और ये आ गया ईपीएस, और ये फॉरकास्टेड शब्द लिखा तो एक साल बाद का ही है, और ईपीएस को प्राइस अर्निंग रेशियो से मल्टीप्लाई कर दिया तो ये एक साल बाद का आ गया प्राइस, और उसको प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर से मल्टीप्लाई कर दिया अठारह परसेंट के हिसाब से, तो ये करंट मार्केट प्राइस आ गया दो सौ दस रुपये नब्बे पैसे। जबकि शेयर का प्राइस कितना है भाई? सर शेयर का प्राइस है दो सौ पचास, तो सर ओवर प्राइस है, हमें नहीं खरीदना चाहिए अगर एक साल ही उम्मीद है। पॉइंट नंबर टू इतना गंदा है यार, मतलब कुछ भी कर रखा। उनका ये कहना कि यार अब हमें उम्मीद है कि अर्निंग जो है वो ग्रो होगी पंद्रह percent, expected earning to grow 15% continuously, how much you are willing to pay for the stock of RK Limited.
अब मैंने कहा यार अर्निंग एक साल बाद का तो मुझे मालूम है, करता तो कैसे करते, एक साल बाद का अर्निंग पता है तो मैं एक दो तीन कौन से साल से डिविडेंड मिलना स्टार्ट हो रहा है, तीसरे साल से, तीसरे साल से डिविडेंड मिलना स्टार्ट हो रहा है, यस सर, एक दो तीन, और यहाँ से डिविडेंड, और यहाँ पंद्रह परसेंट तक ग्रो करता और यहाँ प्राइस अर्निंग रेशियो दिया तो मल्टीप्लाई करता। ये देखो मैं आपको बताया था कि मैं ऐसे करता, ईपीएस यहाँ का मालूम है, यहाँ तो डिविडेंड नहीं है, फिर पंद्रह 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 परसेंट से ग्रो होता है, यहाँ डिविडेंड पे होता है, यहाँ डिविडेंड पे होता है, यहाँ, और फिर हम जैसे कर रहे थे और यहाँ प्राइस अर्निंग रेशियो से मल्टीप्लाई करता तो यहाँ का वैल्यू निकलता, उसको डिस्काउंटिंग कर लेता। इंस्टीट्यूट ने कुछ और ही कर रखा है। उन्होंने क्या किया, उन्होंने कहा भाई ये जो ईपीएस है ना ये एक साल बाद का नहीं है, बहुत गलत, बोले वो यहाँ का। मैं बिल्कुल खुश नहीं, मतलब सर पहले पॉइंट में आप बोल रहे हैं एक साल बाद का, चलो सर मान लिया कि यहाँ का ही, हालाँकि एक्सपेक्टेड शब्द लिखा था पर चलो यहाँ का ईपीएस है। तो भाई ये पंद्रह परसेंट से ये पंद्रह परसेंट से ये पंद्रह परसेंट से यहाँ तीन साल कंप्लीट है और इसका थर्टी परसेंट डिविडेंड हो गया, एग्री हूँ। फिर ये पंद्रह परसेंट से इसका थर्टी परसेंट डिविडेंड। अब ये जो ईपीएस है ना इसको मुझे ऐसा लग रहा था कि बीस से मल्टीप्लाई कर देना चाहिए पांच साल बाद का। उन्होंने क्या किया, उन्होंने इसको पंद्रह परसेंट परपेचुअल कर दिया, ओके, और इसका फिर उन्होंने निकाला रेसिडुअल वैल्यू और फिर इसको डिस्काउंटिंग किया, इसको डिस्काउंटिंग किया, इसको, इन दोनों का डिस्काउंटिंग किया और वैल्यू निकाला। मैं ये क्वेश्चन वैसे भी नहीं करवा रहा हूँ, बाकी कर लोगे, मेरे लॉजिक के बिल्कुल अगेंस्ट है। ओके, तो अब स्टार्ट करेंगे क्या टॉपिक, एक टॉपिक स्टार्ट करेंगे लास्ट हमारा थर्ड पार्ट का नाम है gearing of beta. That's it. तो गियरिंग ऑफ बीटा हम स्टार्ट करने जा रहे हैं और ख़त्म करें गियरिंग ऑफ बीटा। तो गियरिंग ऑफ बीटा को लीवर्ड बीटा और अनलीवर्ड बीटा भी बोला जाता है कि पहले हम उसको लीवरेज, अनलीवरेज करते, लीवरेज करते, बहुत सारे ये शब्द यूज होते हैं, बट मैं बिल्कुल सिंपल लैंग्वेज में समझाऊंगा। ये माना जाता है, देखो कॉन्सेप्ट क्या था, कॉन्सेप्ट ये था कि दो सिमिलर फर्म का beta, overall beta, overall beta या एसेट बीटा अगर एक जैसी फर्म है तो दोनों का ओवरऑल बीटा एक जैसा ही होगा। बट जिस कंपनी में डेट है, डेट ज्यादा है, जिस कंपनी में डेट ज्यादा उसमें रिस्क ज्यादा है, तो इसकी वजह से इक्विटी में फर्क पड़ता है और बीटा ऑफ इक्विटी ज्यादा होता है। सर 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 कहना क्या चाहते हो, बहुत ज्यादा कॉन्सेप्ट पे मैं नहीं जा सकता। सिंपल सी बात है, जब हम सी ए पी एम यूज करते हैं तो इक्वेशन होता है R F plus R M minus R F into beta. अब सी ए पी एम क्यों यूज करते हैं? क्योंकि वैल्यू ऑफ फर्म निकालते हैं, और वैल्यू ऑफ फर्म निकालने के लिए F C F F divided by K O minus G करते हैं। के ओ मतलब डब्ल्यू एस सी सी। अब डब्ल्यू एस सी सी के लिए एक तो हमको लगता है के ई और एक तो लगता है के डी। और जब के ई निकालते तो यहाँ बीटा यूज करते, याद रखना यहाँ बीटा ऑफ इक्विटी चाहिए। और जो दिया रहता है वो कौन सा दिया रहता है, वो दिया रहता है ओवरऑल बीटा, एसेट बीटा। और क्या माना जाता है, ये माना जाता है दो सिमिलर फर्म का एसेट बीटा, ओवरऑल बीटा एक जैसा होता है। कॉन्सेप्ट मैं करवा चुका हूं, काम काम की बात करूंगा। मतलब सर, मतलब ये हुआ कि अगर मार्केट डाउन होता है तो दोनों फर्म पर एक जैसा फर्क पड़ता है, हालांकि मार्केट नहीं, इकोनॉमी की बात। बट जिसमें डेट होता है उसमें जो ये वाला है ना, इसके अपेक्षा ज्यादा फर्क पड़ता है, पर डेट की वजह से रिस्क बढ़ जाता है किसका, इक्विटी का। तो ऐसी फर्म जिसमें डेट ज्यादा होता है उसमें इक्विटी बीटा ज्यादा होता है, ये कॉन्सेप्ट है। एसेट बीटा निकालने का मैंने फॉर्मूला बताया था sir, weighted average beta of equity E, E plus D plus beta of debt E, E plus D. बस भाई ज्यादा दिमाग मत चलाओ। जनरली डेट का बीटा जीरो होता है तो इसको उड़ा देना, ठीक है, जनरली जीरो होता है, अगर नहीं होगा तो फॉर्मूले में हमें करना क्या, हमें इक्विटी बीटा निकालना। अब सुनना ध्यान से, और इक्विटी बीटा निकाल कर हमें यहाँ यूज करना है। आपको क्या क्या दिया रहेगा, मैं टाइम पास कॉन्सेप्ट पे नहीं करूँगा। सर हमें ये दिया रहेगा, ठीक है, ये सब दिया रहेगा, ये तो जीरो रहता है, तो सर इसकी मदद से क्या हम इक्विटी बीटा निकाल सकते हैं, और इक्विटी बीटा को हम यहाँ लिख देंगे और काम हो जाएगा। बस एक ही एजम्पशन लेना कि दो सिमिलर फर्म का इक्विटी बीटा सेम नहीं होता, एसेट बीटा सेम होता है। और फिर इक्विटी बीटा डिपेंड किस पे करता है, कैपिटल स्ट्रक्चर। जिस फर्म में डेट ज्यादा रहेगा उसमें रिस्क ज्यादा रहेगा, उसका इक्विटी का रिस्क ज्यादा हो जाता है। ठीक, ये मैं बहुत ढंग से समझाया हूँ। तो एक एग्जाम्पल से बात करते हैं, धीरे धीरे बात करते हैं। एग्जाम्पल नंबर सिक्स, सुनना ध्यान से।
दिख रहा होगा इक्विटी है तीन लाख रुपए का, यस, डेट है दो लाख का। भाई साहब एसेट बीटा दिया हुआ है टू और मांग रहा है स्टॉक बीटा या इक्विटी बीटा, तो मैंने फॉर्मूला दिया है, प्लस वाला पोर्शन मैंने हटा दिया। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह है कि डेट का बीटा जनरली अगर क्वेश्चन में ना दिया हो तो जीरो लेता है। It mean sir हमारा मेन फॉर्मूला तो यही हो गया। ठीक है सर, अब करना क्या है? करना कुछ नहीं, टू मालूम है, इक्विटी तीन लाख है, तीन लाख दो लाख, सर टैक्स होता तो वो मैं बाद में करूंगा, तो क्या इक्विटी बीटा निकल सकता है? यस, और इक्विटी बीटा निकल जाए two divided by point six. भाई साहब भाई साहब भाई साहब बस ये वाला फॉर्मूला याद रख लेना, that's it. Sir example number seven से समझे क्या? हाँ एग्जाम्पल नंबर सेवन से समझ। एफ सी एफ एफ दिया है चार लाख पर एनम परपेचुअल, उसके लिए वैल्यू फर्म के लिए हमको के ओ की जरूरत है, के ओ मतलब W S C. Debt equity ratio दिया हुआ है, एसेट बीटा दिया है, R M minus R F, sir R M minus R F दिया, आर एफ दिया, आर एम दिया, तो इस और हम एसेट बीटा से मल्टीप्लाई कर सकते कि नहीं कर सकते? सी ए पी एम अलाउ नहीं करता। सी ए पी एम बोलता है आप जब सी ए पी एम लगाओगे इक्वेशन सिक्योरिटी मार्केट लाइन का तो आपको इक्विटी बीटा यूज करना। इसकी मदद से एसेट बीटा की मदद से हम क्या निकालेंगे? इक्विटी बीटा, और इक्विटी बीटा निकाल के क्या निकालेंगे? केई। डेट का कोई रेट नहीं दिया तो रिस्क फ्री को ही हम डेट का रेट मान लेते हैं क्योंकि डेट का बीटा जीरो है। हाँ, हम ये एजम्पशन कर लेते हैं कि R F is equal to K. तो कैसे काम करेंगे? वैल्यू फॉर्म निकालना, तो सुनना ध्यान से। सबसे पहले क्या हमको एसेट बीटा पता है? यस। हमें ये भी पता, तो इसकी मदद से क्या इक्विटी बीटा निकल गया? यस। इसकी मदद से क्या के निकल गया? याद रखना है इक्विटी बीटा निकल, और डेट का रेट ले लिया छः परसेंट टैक्स तो है ही नहीं, और इसकी मदद से क्या डब्ल्यू ए सी सी निकाल लिया हम लोगों ने? Percent W A C C कैसे निकला होगा सर? लिखा ना टू इस टू थ्री, ठीक है सर। और उसको हमने यहाँ पुट किया तो क्या निकाल लिया? वैल्यू, ठीक है जी। ये क्वेश्चन को एग्जाम्पल नंबर एट। एग्जाम्पल इतने सारे क्यों करवाया था? क्योंकि यार इसमें टाइम लगता है। बोले बोले ए लिमिटेड एक इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म, ठीक है भाई, कोई भी फॉर्म में क्या फर्क है। डेट इक्विटी रेशियो दिया है वन इज टू, मतलब वन हो गया डेट और इक्विटी हो गया चार। एफ सी एफ एफ दे रखा दो लाख पचास हज़ार, आर एम आर एफ दिया है, वैल्यू ऑफ ए लिमिटेड निकालना है, पर ए लिमिटेड का हमको बीटा एसेट चाहिए।
जैसे पिछले क्वेश्चन में दिया, अगर एसेट बीटा दिया तो उसकी मदद से, या ओवरऑल बीटा दिया तो उसकी मदद से हम इक्विटी बीटा निकालते, फिर के ई निकालते, फिर के डी निकालते, फिर के निकालते। पर ए लिमिटेड का एसेट बीटा नहीं दिया है, दूसरी कोई और एक इलेक्ट्रॉनिक फर्म है जिसका एसेट बीटा दिया है। और एक एजम्पशन क्या था हमारा सर? एजम्पशन ये था कि एसेट बीटा या ओवरऑल बीटा दोनों फर्म में सिमिलर फर्म में एक जैसा रहता है। मतलब क्या इस पॉइंट नाइन को मैं यूज कर सकता हूं? बस ये एजम्पशन से मैंने काम किया, तो पॉइंट नाइन को यूज करके इक्विटी बीटा निकाली। इक्विटी फोर, फोर और फोर प्लस वन, तो सर के ई निकल गया, के डी निकल गया, डब्ल्यू एस सी सी निकल गया, फिर वैल्यू। बस इतनी सी बात थी और कुछ नहीं था। ओके, एग्जाम्पल उसके बाद वाला एग्जाम्पल देखें सर, इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म है वैसी वाली, यस वैसी वाली इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म। बी लिमिटेड है, किस्मत खराब है, बी लिमिटेड का एसेट बीटा नहीं दिया उन्होंने, इक्विटी बीटा ही दिया है, तो हो गया ना सर यूज। इस इक्विटी बीटा को हम यहाँ यूज कर लेंगे, नहीं कर सकते। एजम्पशन ये नहीं है कि दोनों फर्म का इक्विटी बीटा एक जैसा होगा, एजम्पशन ये है कि दोनों फर्म का एसेट बीटा एक जैसा होगा। सर इक्विटी बीटा दिया है बी लिमिटेड का, तो इसकी मदद से क्या हम एसेट बीटा निकाल सकते हैं? यस, और इस एसेट बीटा का हम यहाँ यूज कर सकते हैं। क्या पहले एसेट बीटा निकाल रहे हैं हम बी लिमिटेड, इक्विटी बीटा दिया है वन पॉइंट सेवन और इसका डेट इक्विटी रेशियो हमको मालूम है, इसकी वजह से एसेट बीटा निकला, उस एसेट बीटा को हम यहाँ यूज कर सकते हैं। इसकी मदद से हमने इक्विटी बीटा निकाल लिया और जो इक्विटी बीटा निकाल लिया उसको हमने यहाँ ये के ई निकल गया, के डी निकल गया और उसको यूज कर लिया तो डब्ल्यू एस सी सी निकला और उसको यूज करके वैल्यू ऑफ फर्म निकाल। ठीक है, एग्जाम्पल नंबर टेन में क्या स्पेशल था? कुछ नहीं था। अगर डेट का बीटा दिया है तो क्या करें, वैसे तो दिया रहता है कि नहीं, पर अगर दे दिया है तो क्या करें, कोई दिक्कत नहीं। डेट का बीटा दिया है तो लिख देंगे, बाकी तो सब ये फॉर्मूला तो आपको पता है, और इसकी मदद से क्या इक्विटी बीटा निकाल लोगे, कुछ था ही नहीं आपके समझाने के लिए। सबसे इंपॉर्टेंट का है कि अगर टैक्स का रेट दिया है तो क्या करें। अगर टैक्स का रेट दिया है तो भाई साहब जहां डेट आएगा उसके साथ वन टैक्स लगा, बस इतनी सी बात। डेट का बीटा तो जीरो है तो ये तो उड़ गया, अब बचा यही वाला। तो जहां डेट लिखोगे वहां वन माइनस टैक्स लिख देना, क्योंकि डेट पे टैक्स सेविंग्स होती है, उसकी मदद से इक्विटी, फिर तो कोई दिक्कत नहीं। तो खास बात क्या रही, डेट का बीटा दिया है तो दिया है, और दूसरा टैक्स रेट दिया तो जहां जहां डी लिखोगे वहां वन माइनस टैक्स लिखोगे। क्या अब हम क्वेश्चन करने की स्थिति में है?
हमारी बुक में क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन है, हालांकि ये क्वेश्चन, अ, आपके मॉड्यूल का ही है, यहाँ मैंने लिखा नहीं है नंबरिंग, पर पक्का ये मॉड्यूल का क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन आपको मिलेगा पोर्टफोलियो मैनेजमेंट में। प्लीज़ ये क्वेश्चन करना है, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन ये इंपॉर्टेंट है। Sir total market value of equity साठ लाख और डेट चालीस लाख। सर ई मालूम है और डी मालूम। The treasurer estimate the beta of stock, मतलब equity beta, beta of stock is currently, sir ये beta of equity and expected risk premium on the market, R M minus R F है और ये है R F. What is the beta of company's existing portfolio, asset beta मांगा है और टैक्स वैक्स का तो रेट है नहीं, तो एसेट बीटा आराम से one point five E E plus D किया, आंसर आ गया पॉइंट नाइन। दूसरा estimate the company's cost of capital, cost of capital मतलब क्या मांगा है, डब्ल्यू ए सी सी, तो डब्ल्यू ए सी सी निकल जाएगा ताकि आप उसी को आप डिस्काउंटिंग रेट के तौर पे यूज करोगे। तो सबसे पहले हमने ये जो इक्विटी बीटा है इसका हमने यहाँ यूज किया तो ये आ गया ट्वेंटी थ्री परसेंट और आर एफ तो दिया हुआ एट परसेंट, उसके हिसाब से हमने डब्ल्यू ए सी सी निकाली और डब्ल्यू ए सी सी जो निकाला उसी को आप फ्यूचर में डिस्काउंटिंग रेट के हिसाब से यूज करो। अच्छा क्वेश्चन आया, सिंपल क्वेश्चन था, question number thirty seven. Question number thirty eight exam में आया हुआ क्वेश्चन है, बड़े लिखा हुआ है के जी एफ चार सौ दस करोड़ का क्या है भाई इक्विटी और एक सौ सत्तर करोड़ का डेट है, तो दोनों मिलाओगे तो पाँच सौ अस्सी करोड़ है। इसकी वैल्यू है के जी एफ एल की, पर इसमें दो डिवीजन है, एक है प्रिंटर डिवीजन सेवेंटी फोर परसेंट है और क्या है सर इसके अलावा, और इसका एसेट बीटा दे रखा प्रिंटर डिवीजन का one point four five asset beta. ऐसे ही और एक है स्पेयर एंड कंज्यूमेबल डिवीजन एस, इसका, इसका सेवेंटी फोर परसेंट तो इसका ट्वेंटी फोर परसेंट वेटेज होगा पूरी कंपनी में, और इसका एसेट बीटा दे रखा है वन पॉइंट टू, ठीक है, और के जी एफ एल का डेट बीटा दे रखा है point two four. Okay, equity beta निकालना तो मुझे सबसे पहले के जी एफ एल का एसेट बीटा चाहिए। सर ये तो दिया ये बेटे प्रिंटर डिवीजन का, ये एस, एस सी डी का है, तो सर इसका वेटेड एवरेज कर लेंगे तो एसेट बीटा निकल जाएगा। यस, अब इसका एसेट बीटा निकल गया वन पॉइंट थ्री, अब तो काम हो जाएगा। ये मालूम है बीटा ऑफ इक्विटी, ये नहीं मालूम, ये तो निकालना, ये हमको मालूम है, ये प्लस है, प्लस डी, और डेट का बीटा दिया हुआ है, ये किया तो आंसर आ गया फाइनली, और कितना आ गया 1.8। ओके, बहुत ज़्यादा मुश्किल था। आ गया। फिर से इक्विटी बीटा निकालना है। अगर केजीएफ लिमिटेड ने डिसाइड किया कि डेट इक्विटी पोजीशन हम और डेट रेस करेंगे, डेट बढ़ेगा तो रिस्क बढ़ेगा, तो इक्विटी बीटा बढ़ेगा, और बायबैक कर देंगे इक्विटी, इसकी वजह से debt equity ratio, debt equity ratio 1.9 हो जाएगा, मतलब 1.9 इस टू वन, मतलब डेट कितना हो जाएगा 1.9 डिवाइडेड बाय 2.9 और इक्विटी हो जाएगा 1 डिवाइडेड बाय 2. 580 करोड़ में कुछ, अ, बढ़ नहीं रहा है, बस आप डेट उठा रहे हैं और इक्विटी कम कर रहे हैं। तो 580 1 डिवाइडेड बाय 2.9 और 580 1.9 डिवाइडेड बाय, तो ये हो गया हमारा इक्विटी और ये हो गया डेट। डेट कितने का 380 करोड़ का हो गया टोटल मिलाकर। उसमें से क्या पहले से था डेट? यस, कितने का था पहले से डेट? तो पहले से डेट था 170, 170 करोड़ और फर्दर डेट 210 करोड़, ठीक है। अब क्या उनका बीटा मालूम है? यस, प्रेजेंट डेट का बीटा है 0.35 और फर्दर डेट का बीटा 0.4। सर ये वाला, ये वाला कट कर दो आप, अब ये वाला यूज। और आपको क्या asset beta, asset beta debt के चेंज होने से एसेट बीटा में तो इसमें कोई चेंज नहीं होता है, तो ये तो एज it is रहेगा, पर इसकी वजह से डेट बढ़ने से इक्विटी बीटा बढ़ जाएगा, तो वही इक्विटी बीटा पूछ रहा है, ये तो सेम रहेगा। ये ले लिया, ये प्रेजेंट डेट है, ये फर्दर डेट है, तो इक्वेशन को सॉल्व किया तो बीटा आ गया 3.299 डेट के बढ़ने से। और पहले इक्विटी बीटा कितना था 1.86, तो पक्का इक्विटी रिस्क बढ़ना है और रिस्क बढ़ना है since beta of equity increases due to increase in debt and the risk of equity also increase. हालाँकि क्वेश्चन जो है ना वो गलत तरीके से पूछा था, क्वेश्चन में तो हद कर दिया institute. Whether new equity beta, new equity beta justified the increase in the value of equity, value of equity नहीं रिस्क ऑफ इक्विटी, ये गलत प्रिंट है। और एक लेवरेज की वजह से क्या होगा, लेवरेज की वजह से इक्विटी का रिस्क बढ़ेगा। यार मुझे रिसर्च मेरा काम कर। And the last question, question number 39 देखते हैं। ये दो चीजों को मिक्स करके बना है क्वेश्चन, इसलिए मेरी नज़रों में इंपॉर्टेंट है। एक तो हमारा ईवा इकोनॉमिक वैल्यू एडेड और दूसरा, अ, लेवरेज्ड बीटा।
ठीक है, एस टी आर लिमिटेड का फ-, current year statement net profit after tax दिया है 50 crore, net income after tax मतलब profit after. Okay sir, the following is the capital structure of S T R limited at the end of current financial year. और ये कैपिटल स्ट्रक्चर दिया हुआ है, डेट दिया है, इक्विटी दिया है और इन्वेस्टेड कैपिटल, ठीक है, और कॉस्ट ऑफ ये ई एस आर गलती से ये एस टी आर, एसेट बीटा दिया है। अब भाई हम क्या करते थे, ईवा कैसे निकालते थे सर, नोपेट वो निकल जाएगा minus invested capital, invested capital भी मालूम है इंटू डब्ल्यू एस सी सी। अब डब्ल्यू एस सी सी के लिए के ई निकालना पड़ेगा और के ई के लिए हमको इक्विटी बीटा चाहिए, और कौन सा बीटा दिया सर, एसेट बीटा दिया हुआ है। क्या डेट इक्विटी रेशियो मालूम है? हाँ सर पता है, तो चलो एसेट बीटा मालूम है, इक्विटी बीटा हम निकाल लेंगे, निकाल लिए 1.36। बस यही स्पेशल था, याद है टैक्स है तो डेट के साथ 1 माइनस टैक्स लेना। और फिर हमने के ई निकाला और हमने के डी भी निकाला और फिर जो है हमने डब्ल्यू सी सी, ये कुछ था नहीं इसके बाद, फिर कुछ नहीं था। और फिर उसके बाद हमने वापस आपका नोपेट निकाला और नोपेट minus W S C C invest, तो ये आ गया ई। बस इतना ही था। क्वेश्चन अच्छा है लेकिन आसान है, पर इसमें दो चीज़ों का कॉन्सेप्ट अलग। कुछ क्वेश्चन है जो हम मर्जर के साथ करेंगे, खैर मर्जर का रिवीजन अभी आएगा। तो मेरे ख्याल से इसमें तीन टॉपिक थे, वो तीनों टॉपिक हमने कम कवर किया, गियरिंग ऑफ बीटा कवर किया, ईवा कवर किया और Business Valuation। अमेंडमेंट यहाँ नहीं करवा रहा हूँ, जो दिया कर लो यार, एक डेढ़ घंटे दो घंटे से ज़्यादा का अमेंडमेंट नहीं है बिजनेस, दो घंटे भी बहुत बोल रहा हूँ, डेढ़ घंटे में पूरा Business Valuation का अमेंडमेंट मैंने करवा दिया है। अब आप मांग रहे हो कि सर उसका भी रिवीजन करवा दो, तो यार ये तो जाती है यार, आप डेढ़ घंटे का एक कोई लेक्चर है और उसका भी आप चाहते हो कि रिवीजन करवा दो, तो उतना खुद भी नोट करके कर सकते। कोशिश करूँगा, आ गया तो आ गया, उम्मीद मत कर। Thank you so much. अगला रिवीजन आज ही कोशिश करूँगा जल्दी से जल्दी। Thank you, bye bye.